Hello students, welcome to NEET Kakaji. ऊपर आका है और नीचे आपका काका है। तो आज अपने पढ़ने वाले हैं आपका biology का first mock test. Similar kind of questions आपको आपके NEET एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। 100 क्वेश्चन वन बाय वन अपने डिस्कस करने वाले हैं इस पूरे कंप्लीट सेशन के अंदर। ऐसा कोई चैप्टर नहीं होगा जिससे आप लोगों के लिए सारे क्वेश्चन एक्सट्रैक्ट नहीं किए गए हों। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ऐसे क्वेश्चंस हैं जो इस साल आपके NEET एग्जाम के अंदर आ सकते हैं। ऐसे रिलेवेंट क्वेश्चन एक एक पीवाईक्यूज़ के पेपर को एनालाइज कर करके आप लोगों के लिए एक्सट्रैक्ट किए गए हैं ताकि आपको NEET जैसा बिल्कुल एक एग्जैक्ट माहौल मिले और NEET जैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिले। आपको बता देता हूँ, ये जितने भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे ये प्रीवियस ईयर बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं, NEET एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन्हीं के बिहाफ पे सिमिलर काइंड ऑफ टॉपिक से and similar kind of basis से ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए एक्सट्रैक्ट किए गए हैं। और मेरा ऐसा मानना है कि अगर आपने लगातार जो मॉक टेस्ट अब neet kaka JEE प्लेटफॉर्म पे होने वाले हैं उन सभी मॉक टेस्ट को और लास्ट जो आपसे सेशन डिस्कस हुए हैं जिसमें पीवाईक्यूज़ का सेशन 36 ईयर का पीवाईक्यूज़ का पूरा कंप्लीट निचोड़, कंप्लीट ग्राफ, कंप्लीट टेबल्स, ये सारे जितने सेशन हुए हैं जिस स्टूडेंट ने कर लिए 360 आउट ऑफ 360 ईजिली स्कोर करेगा, जिसने पूरे साल सिंपल जनरल अपना biology अच्छे से पढ़ा है, जनरल पॉइंट सारे याद किए हैं और ये सारे पेपर्स जिस स्टूडेंट ने कर लिए 101% 360 आउट ऑफ 360 स्कोर करेगा। तो वन बाय वन आप सभी के सामने 100 क्वेश्चंस आएंगे। आप अपनी कॉपी के अंदर पहले से ही रिमार्क करके रख लें, जैसे ही क्वेश्चन आपके सामने रिप्रेजेंट होता है उस क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है और सेशन के बाद में आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, 360 में से आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं वो आपको डिफाइन करना है। 360 आई मीन 100 क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे तो आपको 400 से अपने मार्क्स जो है ड्रॉप करने हैं कि 400 में से आपने क्या स्कोर किया। और लास्ट के अंदर आपको एक क्वेश्चन मिलेगा जिसका आंसर आपको इस कमेंट, इसी सेक्शन के कमेंट बॉक्स के अंदर ही ड्रॉप करना है। सबसे लास्ट के अंदर मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा वो क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है जो 101% NEET में आने के चांसेस हैं। तो इसी सेशन के अंदर वन बाय वन आप अपने आंसर्स ड्रॉप करें, मैं देखता जा रहा हूं और क्विक अपने रिवाइज करेंगे, हर एक क्वेश्चन अपने डिस्कस करते हुए चलेंगे इन डिटेल। और फॉर श्योर मैं आपको बता देता हूं, ये आपको मैं इंश्योरिटी देता हूं कि इस सेशन से मिनिमम 4 टू 5 क्वेश्चन आपके NEET एग्जाम के अंदर टच होने वाले हैं। आप कहेंगे सर आप 2 क्वेश्चन बैक साइड में ग्राफ के अंदर आपने क्लेम किए थे, 2 क्वेश्चन आपने टेबल्स में क्लेम किए थे, पीवाईक्यूज में आपने क्वेश्चंस क्लेम किए हैं, यहाँ पर भी मैं 5 क्वेश्चंस क्लेम कर रहा हूँ आपके NEET एग्जाम के अंदर। हर एक मॉक टेस्ट जो रहने वाला है उसमें मिनिमम 5 टू 6 क्वेश्चन, 5 टू 6 क्वेश्चन इजीली टच होंगे आपके NEET एग्जाम में अगर आप बने रहते हो तो। लास्ट तक आप बने रहें, 100 में से कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं, कितने गलत हुए, कितने सही हुए, कितने सिल्ली मिस्टेक की वजह से आपके गलत हुए, कितनों के कॉन्सेप्ट्स आपको याद नहीं थे, इवन क्वेश्चन की लैंग्वेज अगर आपको याद रहे तो वो भी आप ड्रॉप कीजिएगा।
और 100 नंबर क्वेश्चन जो आपका रहने वाला है उसका आंसर आपको इसी सेशन के लास्ट में इसी के कमेंट बॉक्स के अंदर ड्रॉप करना है विद your marks. तो तैयार हैं आप सभी खुद को टेस्ट करने के लिए, क्योंकि अब वो समय आ गया है जब लास्ट टाइम में आप सभी कितना पूरे साल आपने पढ़ा है, कितनी आपकी तैयारी है, ये सेशन बता देगा पूरा अकेला। ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं, क्विक अपने स्पीड अप इसको लेकर के चलेंगे और बिल्कुल NEET पैटर्न पे चलेगा। ऐसा नहीं कि सारे टफ क्वेश्चन है, सारे इजी क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल भी होंगे, आपको याद होने चाहिए वो क्वेश्चंस भी होंगे, कुछ क्वेश्चंस के अंदर ब्रेन स्टॉर्मिंग भी होगी आपकी। हर टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आपके NEET एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो स्टेटमेंट बेस्ड हो, एसर्शन रीजन हो, चाहे वो मैच द कॉलम्स हो, हर टाइप के NEET पैटर्न बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब ओके, स्टार्ट करते हैं वन बाय वन आपके आंसर्स मैं एक्सपेक्ट करता हूं। सबसे पहला फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, most important chapter number 8, chapter number 8, cell the unit of life according to old NCERT. Select the incorrect statement with respect to the plasma membrane. Plasma membrane के रिस्पेक्ट में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये आपको डिफाइन करना है। तो देखिए आप, phospholipids are main membrane lipids, phospholipid main membrane lipids है, बिल्कुल सही है, फॉस्फोलिपिड्स मेन मेम्ब्रेन लिपिड्स की तरह कंसीडर होते हैं। Tail of the membrane lipids are hydrophilic, जो इनकी टेल होती है वो कैसी बताई हुई है आपको, हाइड्रोफिलिक नेचर की बताई हुई है। क्या टेल हाइड्रोफिलिक नेचर की होती है क्या? अगर मैं बात करता हूं ये फॉस्फोलिपिड जो आपको देखने को मिल रहा है, इस फॉस्फोलिपिड का जो टेल होता है वो कैसा होता है, हाइड्रोफोबिक। कैसा होता है, हाइड्रोफोबिक इन नेचर होता है। और जो इनका हेड होता है वो कैसा होता है, हाइड्रोफिलिक। कैसा होता है, हाइड्रोफिलिक इनके अंदर आपको हेड देखने को मिलता है। क्लियर? तो ध्यान रखें, ध्यान रखें, हेड इनका कैसा है, हाइड्रोफिलिक, और टेल इनका कैसा होता है, हाइड्रोफोबिक। तो सेकंड स्टेटमेंट क्या है इनका, गलत। Head of the membrane lipids are found in exterior side, exterior side में देखने को मिलेगा। Intrinsic protein are embedded in the plasma membrane, yes, partially embedded भी हो सकता है और फुल्ली एम्बेडेड भी आपको देखने को मिल सकता है। सो आंसर इज, आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, incorrect statement, so answer is, answer is 2। अगर आप ढंग से देखें क्या होगा आपका answer, answer is 2। Clear? Next, quick, जल्दी से अपना आंसर, uh, ड्रॉप करें। Phase, phase of the cell cycle in which genetic material gets doubled. Phase, इनमें से कौन सा फेज ऐसा है जिनमें जेनेटिक मटेरियल डबल हो जाता है? आप देखें आपको दिया हुआ है जी वन, जी वन फेज आपको दिया हुआ है, एक दिया हुआ है जी वन, एक दिया हुआ है एस, एक दिया हुआ है जी टू और एक दिया हुआ आपको M. Genetic material is consider here is two C and मान लीजिए 2 क्रोमोसोम यहाँ पर है, तो यहाँ पर सिंथेसिस फेज में फोर सी, यहाँ पर फोर सी और इसमें क्रोमोसोम का नंबर 2, क्रोमोसोम का नंबर 2। अगर क्रोमोसोम के नंबर अगर आप देखें, क्रोमोसोम आपको ऐसा देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे कंटेंट आपको क्या देखने को मिलता है, जस्ट डबल। ये वो फेज है जिसके अंदर कंटेंट क्या हो जाता है, डबल, और उसके बाद कंटिन्यूशन के अंदर वही चलता है टिल साइटोकाइनेसिस। ठीक है, तो answer is, answer is 2, that is synthesis phase. Clear? Quick जल्दी से आप अपने आंसर ड्रॉप करें और अपने साथ के साथ लिखते जाएं आप सभी आंसर्स जो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए आप नेक्स्ट, Centromere, centromere of homologous, centromere of homologous chromosome split during. अब होमोलोगस क्रोमोसोम का जो सेंट्रोमियर है, ये होमोलोगस क्रोमोसोम आपको देखने को मिलते हैं। ये होमोलोगस क्रोमोसोम खुद मियोसिस फर्स्ट के अंदर एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं एनाफेज फर्स्ट में। आफ्टर दैट मियोसिस सेकंड की जो एनाफेज सेकंड आती है, मियोसिस सेकंड का जो एनाफेज सेकंड आता है, उस एनाफेज सेकंड के अंदर ये दोनों, इन दोनों के सेंट्रोमियर स्प्लिट होते हैं। दिख रहा है आपको? इसमें पूछा होमोलोगस क्रोमोसोम। अब आंसर में आपके telophase, metaphase first, prophase first और एनाफेज फर्स्ट। सबसे पहली बात, सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग होती ही एनाफेज में है, ठीक है। और दूसरा, या तो होगा एनाफेज ऑफ द माइटोसिस या होगा anaphase second of the meiosis. अगर आपको यहाँ पे दिया हो anaphase, anaphase of mitosis, anaphase second of the meiosis and both A and B, तो ध्यान रखना इसमें गलती मत करना। फर्स्ट ऑप्शन के साथ में चार ऑप्शन तक अच्छे से पढ़ लेना, वो आपको एनाफेज का, अ, माइटोसिस का एनाफेज भी दे सकता है और anaphase second of the, anaphase second of the meiosis. So answer is 4। Next, which one of the following is not a defining feature of the living organism? Living organism का इनमें से कौन सा डिफाइनिंग फीचर नहीं है? भाई सीधी सी बात है, लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए अगर अपने फीचर्स की बात करें तो आपको दिया हुआ है ग्रोथ, आपको दिया हुआ है रिप्रोडक्शन, कैरेक्टरिस्टिक्स तो हैं ये, ग्रोथ है, रिप्रोडक्शन है, मेटाबॉलिज्म है। मेटाबॉलिज्म क्या ये कैरेक्टरिस्टिक है? यस। क्या, कॉन्शियसनेस uh, आपको दिया हुआ है वहां पर, कॉन्शियसनेस uh, जो दिया हुआ है, consciousness, after that, uh, cellular organisation, cellular organisation, cellular organisation, next, uh, growth, uh, इसके अलावा ठीक है, ये 5 फैक्टर्स आपको दिए हुए हैं। ये सारे के सारे एज एन कैरेक्टरिस्टिक्स की तरह तो बिहेव करते हैं, मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स तो हैं, बट ये दोनों आपको डिफाइनिंग फीचर देखने को नहीं मिलते। ये तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं और लिविंग को नॉन लिविंग से डिफाइन करने के लिए आप on the base of metabolism, consciousness और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन यूज कर सकते हो। हेयर ग्रोथ जो होगी वो लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों में देखने को मिलेगी, और रिप्रोडक्शन लिविंग के अंदर काफी सारे ऐसे एग्जाम्पल है जिनमें रिप्रोडक्शन नहीं होता। तो these are, these all are the characteristics to define a living organism, but the defining feature of the living organism is metabolism, consciousness and cellular organization. अच्छे अच्छों को ये चीजें क्लियर नहीं होती, ध्यान से सुन लेना। This all are the characteristics of the living organism, ठीक है। और लिविंग ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और it may be in the non living also, like growth, growth non living में भी होता है, बट द डिफाइनिंग फीचर जो लिविंग और नॉन लिविंग को एक दूसरे से अलग करता है वो आपको यहाँ पर मेटा, ये सिर्फ लिविंग के अंदर ही होगा, ये सिर्फ लिविंग के अंदर ही होगा, ये सिर्फ लिविंग के अंदर ही होगा, बट ये जो कंडीशन है लिविंग के अंदर हो भी सकती है और नहीं भी, और ये लिविंग के साथ साथ नॉन लिविंग के अंदर भी होती है। That's why all are the characteristics of the, uh, living organism, but the defining feature is metabolism, consciousness and cellular organisation. अच्छे से पता होना चाहिए, डिफाइन कर दिया आपको, अब कोई गलती आपको नहीं करनी है। सो आंसर इज क्या है, what is the not a defining feature आपसे पूछा है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, ग्रोथ।
Clear? Next, all of the following, all of the following are true for mycoplasma except. Mycoplasma के लिए इनमें से सारे के सारे सही हैं, बस एक को छोड़ करके। It can grow in anaerobic condition, yes, ये एनारोबिक कंडीशन के अंदर ग्रो uh, कर सकता है। Cell wall is made up of a peptidoglycan, cell wall is totally absent, insensitive to penicillin, also known as PPLO, pleuropneumonia like organism आपको देखने को मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको क्या पता है कि इनके अंदर सेल वॉल टोटली क्या होती है, एब्सेंट होती है। पादप जगत के जोकर इनको बोला जाता है। Cell wall is made up of peptidoglycan, छोड़ो, सेल वॉल टोटली एब्सेंट होती है। एनसीईआरटी के अंदर आपको दिया हुआ है, NCERT chapter number two biological classification, chapter number आपका चैप्टर नंबर टू जो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है, इलेवेंथ एनसीईआरटी, इलेवेंथ एनसीईआरटी के अंदर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर पेज नंबर आपका ट्वेंटी होगा। ट्वेंटी नंबर पेज पे जब आप जाकर के देखेंगे तो सेकंड पैराग्राफ जो मेंशन होगा उसके अंदर आपको मेंशन किया हुआ है कि माइकोप्लाज्मा जो होते हैं वो एनारोबिक कंडीशन के अंदर बिना ऑक्सीजन के जीवित रह सकते हैं, इनके अंदर सेल वॉल एब्सेंट होती है, ऐसा आपको लिखा हुआ मिलेगा। प्रोटिस्टा के जस्ट ऊपर तीन लाइनें लिखी हुई है, ठीक है। Next, fungus which is a member of ascomycetes, ascomycetes का इसमें से मेंबर कौन सा है? अल्टरनेरिया, अल्टरनेरिया सोलेनाई आपको पता होना चाहिए, Colletotrichum, Trichoderma and Penicillium. Penicillium ascomycetes का मेंबर क्या है? Penicillium. All and rest of all are in Deuteromycetes. किसमें आते हैं ये? ड्यूटेरोमाइसिटीज के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। Clear? Next, carrageen is mainly produced by the member of, most important question, और यहां से स्टेटमेंट और डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, और इसकी ट्रिक मैंने आप लोगों को पहले भी बताई थी, ए बी सी और R, A B C R, A for algin, A for algin and C for carrageen, C for carrageen बोला जाता है इसको, कैरागीन, ठीक है। और यहां पे बी किसको डिफाइन करता है? B defines the brown algae. B किसको डिफाइन करता है? बी जिसमें एल्जिन आपको देखने को मिलता है, ये डिफाइन करता है ब्राउन एल्गी को। और आर किसको डिफाइन करता है? जिसके अंदर कैराजिन देखने को मिलता है, ये डिफाइन करता है रेड एल्गी को। तो कैराजिन आपसे पूछा है, और कैराजिन आपको कहां देखने को मिलेगा? रेड एल्गी के अंदर आपको देखने को मिलता है। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर थ्री प्लांट किंगडम के अंदर टेबल दिया हुआ है, टेबल नंबर three point one, table number three point one के अंदर भी ये मेंशन है, टेबल नंबर थ्री पॉइंट वन कैराजिन आप वहां से पढ़ सकते हैं, रेड एल्गी के अंदर मेंशन है, वहां से आप इसको देख सकते हैं। इवन स्टार्टिंग के अंदर इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस दी हो, वहां मेंशन किया हुआ है। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं फिर से बोल रहा हूं, ये दोनों question most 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 important है आपके NEET पॉइंट ऑफ व्यू से। एल्जिन एंड कैराजिन, ये जो हाइड्रोकोलाइड्स आपको देखने को मिलते हैं, फाइकोकोलाइड्स आप बोल सकते हो, देखने को मिलते हैं, अच्छे से याद रखें इनको। Clear? Next, which one of the following Plant shows haplodiplontic life cycle. Haplodiplontic बोला आपसे। देखो भाई, एक होता है आपका हैप्लोन्टिक, एक होता है हैप्लोन्टिक, एक होता है आपका हैप्लोडिप्लोन्टिक या डिप्लो हैप्लोन्टिक, और एक आपका होता है डिप्लोन्टिक। आप कहेंगे सर ये तीनों ही क्यों बनाए? ये आपका एन स्टेज और ये आपका टू एन, यहाँ पर एन और टू एन, और ये किस कैसा होता है, ये इसका टू एन और एन। ये स्टेज होती है डिप्लोन्टिक। डिप्लोन्टिक भाई देख लो ज्यादा एरिया किसने कवर किया है, डिप्लोन्टिक। यहाँ पे इक्वल है तो हैप्लोडिप्लोन्टिक और डिप्लो हैप्लोन्टिक, ये ज्यादा एरिया किसने कवर किया है, haplontic. T B P G and A, T B P G A, Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperm और एंजियोस्पर्म। ठीक है, अब आपसे पूछा है which one of the following show haplodiplontic life cycle. Chlamydomonas algae के अंदर कंसीडर होगा green algae, Ulothrix green algae, Fucus के अंदर एक्सेप्शनली एनसीईआरटी चैप्टर नंबर थ्री सबसे लास्ट लास्ट पैराग्राफ के अंदर टू एन डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल इसके अंदर देखने को मिलता है, डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल देखने को मिलता है एक्सेप्शनली। यूलोथ्रिक्स एंड क्लेमाइडोमोनास के अंदर आपको हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल देखने को मिलेगा, हैप्लोन्टिक यहां पर होगा और यहां पर भी क्या होगा, हैप्लोन्टिक। और एक्सेप्शनली पोलिसाइफोनिया, एक्टोकार्पस और कैल्प आपको वहां पे मेंशन किया हुआ है, इनके अंदर आपको हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल देखने को मिलता है exceptionally Polysiphonia. Last last paragraph NCERT chapter number three plant kingdom के अंदर तीन लाइनें लिखी हुई हैं, तीनों को जाकर के अच्छे से ऑब्जर्व कर लें। फ्यूकस नहीं लिखा है वहां पे, फाइकस लिखा है। फ्यूकस एंजियोस्पर्मिक प्लांट है, सॉरी फ्यूकस एल्गी है और फाइकस एंजियोस्पर्मिक प्लांट है। फ्यूकस एक एल्गी है, फिर से बोल रहा हूं ब्राउन एल्गी है। फ्यूकस वो है जिसके अंदर एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है। एयर ब्लैडर, फ्यूकस का डायग्राम जाकर के देखो आप, उसके अंदर air bladder present and most important question directly पूछा जा सकता है आप लोगों से, तो अच्छे से देख लें। जो पॉइंट मैं बोल रहा हूं, ये फ्यूकस वो है जिसमें डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है, फ्यूकस वो है जिसके अंदर, इसका डायग्राम आप जाकर के देखें, एयर ब्लैडर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, एयर ब्लैडर आपको देखने को मिलेगा इसके डायग्राम के अंदर लिखा हुआ। तो ये सारे पॉइंट पता होने चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाइए, how many of the given plants have zygomorphic flower. Zygomorphic, एक होता है एक्टिनोमॉर्फिक, एक होता है जाइगोमॉर्फिक। जाइगोमॉर्फिक जो होते हैं इनके अंदर सिमेट्री कैसी होती है, इनके अंदर सिमेट्री होती है बाइलेटरल सिमेट्री। कैसी होती है, बाइलेटरल सिमेट्री आपको देखने को मिलेगी, बाइलेटरल सिमेट्री। एक्टिनोमॉर्फिक के अंदर रेडियल सिमेट्री होती है। अब बाइलेटरल सिमेट्री के अगर एग्जांपल आप बोलें तो आपके पास में क्या क्या एग्जांपल दिए हुए हैं।
आपकी एनसीईआरटी ने जो एग्जाम्पल दिए हैं वो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। उसके अलावा भी नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स हैं, बट एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिखे। क्या मस्टर्ड में होता है क्या रेडियल सिमेट्री, दतूरा सोलेनेसी फैमिली, ये ब्रेसिकेसी फैमिली, ये दतूरा सोलेनेसी फैमिली, सोलेनेसी फैमिली, गुलमोहर और बीन, इन दोनों के अंदर आपको जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री या बाइलेटरल सिमेट्री देखने को मिलती है। So answer is 2। Gulmohar and bean both are the member of Fabaceae family. No doubt इसके आगे सिसलपेनोइडी, लेग्यूमिनेसी, माइमसोइडी देखने को मिलेगी। ये Solanaceae family, Solanaceae family and Brassicaceae family का मेंबर है। इनके अंदर आपको रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है और दो मेंबर गुलमोहर और बीन, गुलमोहर और सेम के अंदर आपको जाइगोमॉर्फिक फ्लावर देखने को मिलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जल्दी से देखें क्विक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू के लिए इनमें से कौन सा सही, सही मैच्ड नहीं है? इनमें से परमानेंट टिश्यू के लिए कौन सा सही मैच नहीं है? Chapter number 6, anatomy in flowering plants. इधर देखिए, स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है? Sclerenchyma consist of a long narrow and dead cell, 100% true है। Collenchyma occurs in the layer below the epidermis in most of the dicotyledon plants. Dicotyledon plants की हाइपोडर्मिस कैसी होती है? कोलनकाइमेटस होती है, पीटीओल में भी मिलता है ये। Parenchyma, thick cell wall compose of suberin. No, suberin आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। क्या मिलता है? Cellulose. Answer is 3। Clear. Next, sclereid क्या है? Spherical, oval, cylindrical cells with the highly thickened cell wall. NCERT chapter number 6, NCERT chapter number 6 page number 85, page number 85 पे जब आप जाकर के देखें, 83, 84, 85 नंबर पेज पे जाकर देखेंगे, सबसे लास्ट लास्ट जो पैराग्राफ है वहां पे मेंशन किया हुआ है आपका चैप्टर नंबर क्या है 6 और पेज नंबर आपका क्या है 85। 85 पे आप जाकर के देखेंगे anatomy in flowering plants according to old NCERT, ये नंबर मैं बोल रहा हूं, ध्यान रखना। ये, अ, पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा के अंदर आपको सुबेरिन डिपोजिशन देखने को नहीं मिलता, सेल वॉल सुबेरिन, अ, की नहीं बनी होती है, ध्यान रखना। क्लियर, सिंपल टिश्यू के अंदर आता है ये। नेक्स्ट, तो आंसर इज 3। अच्छे से देखें, all the given are the reactant of TCA cycle except, इनमें से टीसीए साइकिल में कौन सा रिएक्टेंट नहीं है? सक्सिनाइल कोएंजाइम 4 कार्बन कंपाउंड है, एक, अ, बिहेव करता है as an, uh, reactant. Fumaric acid reactant for the formation of the malic acid. Pyruvic acid, pyruvic acid कहीं पर भी रिएक्टेंट की तरह वर्क करता हुआ दिखाई नहीं देता, लिंक रिएक्शन में होता है। सिट्रिक एसिड 6 कार्बन का कंपाउंड होता है जो अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड के लिए एज एन रिएक्टेंट की तरह वर्क करता है। सो सक्सिनाइल कोएंजाइम बिल्कुल, अ, अ, सही है, एक्सेप्ट आपको बोला है ना, तो इनमें से पायरुविक एसिड लिंक रिएक्शन के अंदर होता है। आप देखें oxalo acetic acid 4 carbon, 2 carbon का एसिटाइल कोएंजाइम मिलकर के 6 कार्बन का सिट्रिक एसिड, सिट्रिक एसिड से 5 कार्बन का अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड, 4 कार्बन का सक्सिनाइल कोएंजाइम, 4 कार्बन का सक्सिनिक एसिड, 4 कार्बन का, फ्यूमेरिक एसिड, फोर कार्बन का मैलिक एसिड और फिर उसके बाद में oxaloacetic acid which is the first member of first member of citric acid cycle. अब आपको ये सारे कमेंट बॉक्स के अंदर इसी सेशन के लास्ट में इन सभी के नाम ड्रॉप करने हैं। फोर सी ऑक्जेलो एसिटिक एसिड से स्टार्ट होकर के टू सी इसके अंदर एड ऑन होता है तो क्या बनता है, एक सिट्रिक एसिड बनता है, alpha ketoglutaric acid, succinyl coenzyme, succinic acid, fumaric acid, malic acid and after that, uh, again oxaloacetic acid. Clear? So next अच्छे से एनालाइज करें क्या होगा। देखिए, using a prism, using a prism, a scientist splitted light into its spectral component and then eliminated a green alga Cladophora. ठीक है। Uh, in the above statement, the scientist who performed the above experiment was, scientist कौन थे भाई, ये पूछा आपसे कि जो एक्सपेरिमेंट हुआ है वो एक्सपेरिमेंट में साइंटिस्ट कौन से थे। ठीक है, तो आप बता सकते हैं। हाँ जी, पेज नंबर टू जीरो टू जीरो एट टू जीरो नाइन एनसीईआरटी के अंदर जब आप जाएंगे तो एनसीईआरटी के अंदर स्टार्टिंग के अंदर अगर आप देखें, हाँ 208, 209, 208 पे आपको मिल जाएगा लिखा हुआ। ऊपर से दूसरा पैराग्राफ जब आप जाकर देखेंगे टी डब्ल्यू एंगलमैन के बारे में अच्छे से डिफाइन किया हुआ है। देखिए आप क्या है, टी डब्ल्यू एंगलमैन जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, अ, जूलियन वॉन सेच ने स्टार्च के बारे में बताया था, जोसेफ प्रिस्टली ने ऑक्सीजन रिलीज होती है उसके बारे में बताया था, और जैन इंजन हाउस ने बताया था कि लाइट, अ, रिक्वायर्ड होती है और ग्रीन पार्ट से ही, अ, फूड की फॉर्मेशन होती है। इंपॉर्टेंट है, फिर से बोल रहा हूं, T W Engelmann NCERT chapter number 13, chapter number 13 के अंदर page number 3, page number 3, chapter number 13 जहां से स्टार्ट होता है page number 3, second paragraph, second paragraph जब आप जाकर के देखेंगे वहां पे आपको पूरा एक्सपेरिमेंट लिखा हुआ मिलेगा। NCERT chapter number 13, photosynthesis in higher plants according to old NCERT and according to new NCERT chapter number 11। Clear? तो answer is first. Next, the naturally produce auxin, NCERT chapter number 15, NCERT chapter number 15, naturally produce auxin कौन सा है भाई इसमें से? नेफ्थलीन एसिटिक एसिड सिंथेटिक है, जियाटिन होता ही साइटोकाइनिन है, टू फोर डी सिंथेटिक है, indole acetic acid, indole acetic acid and indole butyric acid the natural, जिनके अंदर इंडोल रिंग आपको देखने को मिलता है, natural produce, naturally produce auxin की कैटेगरी के अंदर आता है। So answer is 4। Plant growth regulator से ये क्वेश्चन आपको दिया है। Embryo sac of angiospermic plant, embryo sac of angiospermic plant, angiospermic plant का एम्ब्रियो सैक, एंजियोस्पर्मिक प्लांट का ये एम्ब्रियो सैक मैंने बनाया, इसमें ये एग सेल है, उसके साथ में, अ, ये वॉल थिकन आपको देखने को मिलती है जिसमें फिलीफॉर्म एपरेटस, ये एग सेल, ये दो सिनर्जिड्स हो गई, ये दो एंटीपोड, ये थ्री एंटीपोडल सेल्स होगी, मिड में प्रेजेंट दो, दो पोलर न्यूक्लियाई हो गए, ठीक है। और ये इसका एंजियोस्पर्मिक प्लांट है तो एनाट्रोपस टाइप में आपको डिफाइन कर देता हूं, ठीक है। इधर देखिए रफली एक एम्ब्रियो सैक मैंने बनाया है। अब क्या बोला है देखिए, has three synergid and two antipodal cell, three synergid and two antipodal cell गलत है। Has three cell egg apparatus, yes, ये पूरा कंप्लीट किसकी तरह कंसीडर होता है, एग एपरेटस की तरह कंसीडर होता है। इसमें कितनी सेल होती हैं, थ्री सेल आपको देखने को मिलती है, हंड्रेड परसेंट ट्रू स्टेटमेंट है। Is, is a eight celled and seven nucleated structure, बिल्कुल सही है। सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड, जल्दी जल्दी में धोखा मत खा जाना, वो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में लिखा हुआ मिलेगा। यहाँ पे क्या है, एट सेल दिया हुआ है बेटा, गड़बड़ मत करना, आधे से ज्यादा जनता तो इसी को ढूंढती है इसमें एम्ब्रियो सैक का जब पूछते हैं तो ध्यान रखना वो आ, मतलब देखने में लग रहा है कि आंसर क्या होगा, वो जो आंखें हैं ना थोड़ी सी खोल करके रख लेना इस टाइम के अंदर, जल्दी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सो ये थर्ड इसका ऑप्शन भी क्या है, गलत। Has three antipodal cell at the micropylar end, कहाँ होती है, चेलाइजल एंड की तरफ होती है। किस एंड की तरफ, चेलाइजल एंड की तरफ होती है। So answer is two. Most important question है जो आपको समझ में आना चाहिए। Next, all the following produce the albuminous seed except, albuminous seed, albuminous seed most important, इसकी ट्रिक बता रहा हूं, सुन लो अब, सुन लो। दो वर्ड है, एक होता है एल्बुमिनस, एक होता है एक्स एल्बुमिनस। एल्बुमिनस जो होते हैं उनको बोलते हैं एंडोस्पर्मिक, क्या बोलते हैं, एंडोस्पर्मिक। और एक होते हैं नॉन एंडोस्पर्मिक, क्या होते हैं, नॉन एंडोस्पर्मिक। आज के बाद कभी भी कंफ्यूज मत होना बेटा। कितने वर्ड हैं ये, कितने वर्ड हैं, दो। दो मतलब डाइकोट में स्पेसिफिक होंगे। ये कितना वर्ड है, एक, एक का मतलब मोनोकोट। मोस्ट ऑफ मोनोकोट के अंदर आपको कैसे सीड मिलते हैं, एंडोस्पर्मिक। मोस्ट ऑफ डाइकोट में कैसे मिलते हैं, नॉन एंडोस्पर्मिक। समझ में आया कि नॉन एंडोस्पर्मिक दो वर्ड हैं मतलब डाइकोट के अंदर है, एंडोस्पर्मिक एक सिंगल वर्ड है मतलब मोनोकोट में। पहले तो ये हो गया, ठीक है। एक्सेप्शनली कैस्टर, कैस्टर एक डाइकोट है फिर भी उसमें कैसे सीड होते हैं, एंडोस्पर्मिक। डाइकोट होने के बावजूद कैसे हैं, एंडोस्पर्मिक। और ऑर्किड, ऑर्किड एक मोनोकोट है जिसमें कैसे सीड होते हैं, नॉन एंडोस्पर्मिक एक्सेप्शनली। तो पूछा है एल्बुमिनस सीड मतलब मोनोकोट वाले सारे इसके अंदर आ जाएंगे। वीट मोनोकोट होता है, मेज मोनोकोट होता है, बीन और कैस्टर, कैस्टर में एक्सेप्शनली एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं। आंसर क्या आ जाएगा, बीन, डाइकोट। क्लियर? तो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दो वर्ड मतलब non endospermic, non albuminous, ex albuminous जिसको बोलते हैं। क्लियर? ये पॉइंट्स आपको क्रिस्टल क्लियर रहें रिगार्डिंग टू दिस क्वेश्चन। इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट से पूछा है, ट्वेल्थ एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। How many of the given autosomal recessive disorder, इनमें से कितने ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर हैं? ये कैसा होता है भाई? ये तो एक्स लिंक डोमिनेंट होता है, एक्स लिंक, एक्स लिंक।
रेसेसिव या डोमिनेंट? रेसेसिव होता है। हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस दोनों एक्स लिंक कैसे होते हैं? रेसेसिव होते हैं। Second number phenylketonuria autosomal recessive है। सिकल सेल एनीमिया ये भी कैसा है? ऑटोसोमल, ऑटोसोमल रेसेसिव है। मायोटोनिक डिस्ट्रोफी ये कैसा होता है? कैसा होता है? डोमिनेंट। ये कैसा होता है? डोमिनेंट। और आपसे पूछा क्या है? ऑटोसोमल रेसेसिव, तो एक और दो, दो ही रह गए, तो आंसर इज टू। ध्यान रखना, मैंने आपको बताया था उस समय एच सी ये दोनों कैसे होते हैं? एक्स लिंक्ड रेसेसिव। उसके अलावा phenylketonuria, phenylketonuria, sickle cell anaemia, sickle cell anaemia और thalassaemia, thalassaemia, sickle cell anaemia और फिनाइल कीटोन यूरिया, ये किसकी कैटेगरी में आते हैं? ये ऑटोसोमल रिसेसिव की कैटेगरी के अंदर आते हैं और वो एक्स लिंक्ड रिसेसिव की कैटेगरी के अंदर आते हैं। क्लियर? नेक्स्ट अब आ जाइए, इसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या पूछा है? लेक आई जीन, क्या पूछा है? Lac I gene of the lac operon. Lac I क्या होता है बेटा? ये पूरा कंप्लीट लैक ऑपेरोन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जेड वाई ए, इससे पहले क्या होगा? ऑपरेटर, प्रोमोटर, यहाँ पे क्या होगा? पी आई, ये आई जीन आपका, ठीक है। और यहाँ से आपका स्ट्रक्चरल जीन स्टार्ट हो रहा है, स्ट्रक्चरल जीन स्टार्ट हो रहा है। ये इसका डाउन स्ट्रीम वाला पार्ट और ये इसका अपस्ट्रीम वाला पार्ट, ठीक है। अब क्या पूछा है? Has a binding site for the repressor protein. इसमें रिप्रेसर प्रोटीन की बाइंडिंग साइट होती है क्या? वो तो ऑपरेटर के पास होती है, तो ये गलत हुआ। Is present upstream of the lac operator, upstream of the lac operator site, yes, upstream of the lac operator site बिल्कुल सही है। It present in the downstream of the lac A gene, lac A gene के डाउनस्ट्रीम साइड में नहीं, स्मॉल ए है बेटा, ये ध्यान रख लेना, ये तो मैंने जल्दी जल्दी में लिखा है, जेड वाई ए, जीन को ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल में। Next, transcribes the permease protein, permease को कौन ट्रांसक्राइब करता है? बीटा गैलेक्टोसाइडेज, परमिएज और ट्रांस एसिटाइलेज। ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज, बीटा गैलेक्टोसाइडेज और ये परमिएज और ये ट्रांस एसिटाइलेज, ट्रांस एसिटाइलेज। तो कंफ्यूज मत होना, इसने लिखा है कि आईजीन जो होगा वो क्या परमिएज बनाएगा क्या? नहीं, आईजीन तो सिर्फ किसको बनाता है? रिप्रेसर, रिप्रेसर प्रोटीन को बनाता है बेटा। किसको बनाता है? रिप्रेसर प्रोटीन को बनाता है। पहले इसका एमआरएनए बनेगा, फिर वहां से प्रोटीन बनेगा। Clear? So answer is two. Next, population interaction in which the one organism gets benefited. एक को क्या हो रहा है? फायदा हो रहा है बेटा, और दूसरे को क्या हो रहा है? नुकसान हो रहा है, तो पैरासिटिज्म हो जाएगा। पैरासिटिज्म हो सकता है, प्रीडेशन हो सकता है। कॉमनसेलिज्म के अंदर क्या होता है? पॉजिटिव एंड जीरो। म्यूचुअलिज्म के अंदर पॉजिटिव एंड पॉजिटिव, तो ऐसा कोई आ, आ, सीधा ही कट हो गया। Positive and negative, positive and negative, positive and negative और positive and zero. So answer is three.
क्लियर? ये इंटरेक्शन का क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है, फिर से याद है तभी मैं क्लेम कर रहा हूं इस सेशन से भी आपको क्या मिलेंगे, पांच क्वेश्चन, ध्यान रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं फिर से बोल रहा हूं, आप सभी को, आप सभी को अच्छे से प्रोसीड करना है। जनरल पॉइंट जो आप लोगों से डिस्कस किए जा रहे हैं, देखो भाई ये जो मॉक टेस्ट है ना, इससे जितने जो जो क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूं, जो जो एक्सप्लेनेशन आपको दी जा रही है, जैसे देखो लास्ट क्वेश्चन के अंदर आप लोगों से डिस्कस हुआ, अब यहां से तीनों से कोई भी क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रख लेना। जेड वाई ए सिंपल, इससे पहले मैंने आप लोगों से डिस्कस किया, ये एच सी ये कैसे हैं, ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव है और ये ऑटोसोमल रिसेसिव है, तो डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए इन सभी के बारे में। तो एक एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हुए जा रहा हूं मैं। नेक्स्ट, डायपोज क्या होता है बेटा? एनसीईआरटी, ट्वेल्थ एनसीईआरटी, ट्वेल्थ एनसीईआरटी के अंदर आपको डायपोज के बारे में दिया हुआ है, उपरति जिसको बोला जाता है, क्या होता है ये? Is a suspended development stage of the zooplanktons, can be seen in the most of fishes, is is, is seen in all sea animals, is present in phytoplankton. सबसे पहली बात तो ये जू प्लैंक्टन्स के अंदर होती है, और दूसरा ये जनरल सस्पेंडेड स्टेज होती है जो जू प्लैंक्टन्स की आपको देखने को मिलती है। लास्ट लास्ट टू लाइंस डायपोज के रिगार्डिंग लिखी हुई है, अगर आपने ढंग से पढ़ा हो एनसीईआरटी को तो। क्लियर? सो आंसर इज जंतु प्लवकों में एक निलंबित विकास की प्रावस्था को डायपोज बोला जाता है। जैसे वहां पे लिखा हुआ है हाइबरनेशन के बारे में लिखा हुआ है, एस्टिवेशन के बारे में लिखा हुआ है, समर स्लीप, विंटर स्लीप, भालू के बारे में बताया हुआ है, ठीक है, तो ध्यान रखना। Which one of the following has the highest number of, uh, species diversity, uh, amongst the invertebrate? Invertebrate की बात कर दी क्या भाई? इनवर्टिब्रेट के अंदर तो एक ही है, आर्थ्रोपोडा। और आर्थ्रोपोडा में भी कौन सी क्लास? इंसेक्टा। आर्थ्रोपोडा में भी इंसेक्टा। क्रस्टेशियन भी आर्थ्रोपोड के अंदर आते हैं, मोलस्का पूरा फाइला है, अर्थवॉर्म एनिलिडा के अंदर आता है। आंसर क्या आ जाएगा? इंसेक्ट। आर्थ्रोपोडा में भी क्या? इंसेक्टा। आर्थ्रोपोडा पूरा कंप्लीट टू बाई थर्ड नॉन स्पीशीज के को शो करता है, और उसमें मैक्सिमम डाइवर्सिटी आपको किसमें देखने को मिलती है? इंसेक्ट के अंदर देखने को मिलती है। सो आंसर इज वन। वो पाई डायग्राम है ना, सारे सारे पाई चार्ट, वो अच्छे से देख लेना बेटा। Next, which, uh, select the incorrect statement with regarding to the slime mold. Slime mold के रिस्पेक्ट में आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट अच्छे से देखनी है। NCERT chapter number 2 biological classification, biological classification page number 21, page number 21 according to old NCERT page number 21 है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, 11th एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर आपका 2 है। नीचे से जो सेकंड पैराग्राफ है उस पैराग्राफ को अच्छे से जाकर के देख लो क्या लिखा है। They are saprophytic protist, 100% true है। Under suitable condition they form an aggregation called plasmodium, 100% true है। Their spores lack of, their spores lack true cell wall, no, their spores have true cell wall. उनके स्पोर्स के अंदर आपको क्या देखने को मिलती है? ट्रू सेल वॉल देखने को मिलती है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट तो क्या हो गया आपका? थर्ड। फोर्थ भी पढ़ लेते हैं। Spores are dispersed by the air current, 100% true statement है। लास्ट लास्ट लाइन ही है, समझ में आ रही है बात? अच्छे से देख लें, मोस्ट इंपॉर्टेंट।
अच्छा क्वेश्चन है, स्लाइम मोल्ड पूरा कवर हो रहा है इस क्वेश्चन के अंदर अगर आपने ढंग से इसको एनालाइज किया हो तो। Next, all the following properties are true for RNA. इनमें सारी प्रॉपर्टीज आरएनए के लिए ट्रू है। Uracil present instead of thymine. RNA, RNA के अंदर कौन कौन से चार न्यूक्लियोटाइड होते हैं भाई? ए यू जी एन सी, ये चारों इन पे बेस्ड आपको आरएनए न्यूक्लियोटाइड मिलते हैं। यूरेसिल, थाइमिन की जगह यूरेसिल होता है, ट्रू है। राइबो शुगर होती है, 100% ट्रू है। Second prime OH is absent, second prime OH इसके अंदर जो राइबो शुगर आपको देखने को मिलता है, इस राइबो शुगर के अंदर सेकंड प्राइम OH, ये OH बीटा स्टेज होती है, बीटा, बीटा फॉर्म होती है, सेकंड प्राइम OH आपको देखने को मिलेगा। ये सेकंड प्राइम, ये थर्ड प्राइम, और यहाँ पे क्या आ जाता है, C S two O H condition आपको देखने को मिलती है। क्लियर? ये क्या है इसका 1 prime, 2 prime, 3 prime, 4 prime और ये क्या है 5 प्राइम। इस शुगर के अंदर सेकंड प्राइम और 3 प्राइम दोनों जगह आपको OH देखने को मिलता है। सो आंसर इज थर्ड। सारे के सारे स्टेटमेंट सही है, तीनों स्टेटमेंट, तीसरा तो गलत हो गया। RNA chemically more reactive as compare to the DNA, yes 100% true statement है। वाई? बिकॉज ऑफ ये बॉन्ड बनाने में बिजी हो जाएगा एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ये बॉन्ड बनाने में बिजी हो जाएगा फॉस्फोएस्टर, ये बॉन्ड बनाने में बिजी हो जाएगा फॉस्फोएस्टर, यहाँ पे जो फॉस्फेट होंगे, बट ये OH बिल्कुल फ्री रहेगा, इसी वजह से ये केमिकली क्या हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। आपको एक्स्ट्रा के अंदर एक OH ग्रुप देखने को मिलता है सेकंड प्राइम पे। Clear? So answer is 3। Next, दो स्टेटमेंट आपको दी है और पूछा कि कौन सा सही है। देखिए स्टेटमेंट बेस्ड, मैंने पहले ही बोला था आपको statement based. FADH2 is formed during the Krebs cycle, yes FADH2 की फॉर्मेशन होती है। 2 GTP molecule पर क्रेब साइकिल, पर क्रेब साइकिल नहीं, दो क्रेब, एक सिंगल क्रेब साइकिल के अंदर एक ही जीटीपी बनता है। सो सेकंड स्टेटमेंट क्या है इसका? गलत। First statement is true, second statement is incorrect. Both statement are, both statement are incorrect. Only A is incorrect, only A is, only A is incorrect, नहीं, only A is correct, only B is incorrect. देखो भाई जल्दी जल्दी में गड़बड़ मत करना। आंसर इज 4, लिखने का तरीका दिख रहा है आपको। Only A is incorrect, only B is incorrect. B कैसा है इसका? इनकरेक्ट। धोखा होगा, ध्यान रखना अगर आप लोग, अ, जल्दी जल्दी में इसके साथ प्रोसीड करेंगे तो। Epithelial of the alimentary canal having the unicellular gland is an example. Sorry, alimentary canal तो सिलेबस में नहीं है। चैप्टर नंबर 7 का क्वेश्चन है। चैप्टर नंबर 7, चैप्टर नंबर 7, structural organization in animals, page number 102. According to old NCERT, chapter number 7, chapter number 7, page number 102, first paragraph, first paragraph, first paragraph के अंदर आपको बताया हुआ यूनिसेलुलर ग्लैंड और मल्टीसेलुलर ग्लैंड दोनों के बारे में। और क्या बोला, alimentary canal having the unicellular gland is an example of compound epithelia, organized endocrinal gland, glandular epithelia और mixed gland. So answer is 3। Glandular epithelia को ये डिफाइन करता है। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 7 मैं फिर से बोल रहा हूं, ओल्ड एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 7 पेज नंबर 102 फर्स्ट पैराग्राफ। क्लियर?
नेक्स्ट देखिए आप अच्छे से एनालाइज करें क्या है इधर। Quick, choose the primary metabolite with phosphorylated organic compound in its structure. Primary metabolite आपको चूज करना है। पहली बात तो इसने बोला कि प्राइमरी मेटाबोलाइट ढूंढो, फिर दूसरा बोला ऐसा प्राइमरी मेटाबोलाइट ढूंढो जिसके अंदर फॉस्फेट हो। ये प्राइमरी मेटाबोलाइट है क्या? हाँ, पर इसमें फॉस्फेट नहीं है, फैटी एसिड है। ये प्राइमरी मेटाबोलाइट है क्या? हाँ, पर इसमें फॉस्फेट नहीं है क्योंकि ये शुगर है। ये प्राइमरी मेटाबोलाइट है क्या? हाँ, बट इसमें फॉस्फेट नहीं है बिकॉज ऑफ ये डिराइव्ड लिपिड है। और लेसिथिन इज अ फॉस्फोलिपिड, और लेसिथिन की जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलती है इसके अंदर लेसिथिन का जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा, इस लेसिथिन की स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पे सी एच टू ओ और फिर एक फॉस्फेट, अ, मॉलिक्यूल आप बोल सकते हो, ये एक, अ, फॉस्फेट, अ, मॉलिक्यूल आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ये जो फॉस्फेट, अ, मॉलिक्यूल आपको यहाँ देखने को मिलता है, इसके साथ यहाँ पर एक मिथाइल ग्रुप यहाँ, एक मिथाइल ग्रुप यहाँ और एक मिथाइल ग्रुप यहाँ, ये तीन मिथाइल ग्रुप आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। चार बॉन्ड बना लिए तो इस पे क्या आ गया पॉजिटिव, यहाँ पे क्या आ जाएगा नेगेटिव, इधर सी एच और इधर सी एच टू, ठीक है। और इधर एक फैटी एसिड मैं लिख देता हूँ C double bond O, sorry O C double bond, दिख रहा है आपको। फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा आर वन, यहाँ पे क्या आ जाएगा O C double bond O, यहाँ पे क्या आ जाएगा आर टू। एक फैटी एसिड ये है, एक फैटी एसिड ये है, फॉस्फोएस्टर बॉन्ड होते हैं ना इनमें, ये सॉरी इनमें एस्टर लिंकेज होती है ना, एस्टर लिंकेज, एस्टर लिंकेज, ये एस्टर लिंकेज और ये बीच में एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल, ये पूरे कंप्लीट लेसिथिन को डिफाइन कर रहा है, ठीक है। कार्बन आप बैलेंस कर लीजिएगा, जनरल पॉइंट आपको बताएं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देख लें। लेसिथिन की स्ट्रक्चर को यहाँ पे ड्रॉ किया है। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 9 बायोमोलिक्यूल के अंदर पेज नंबर 145 पे ये स्ट्रक्चर आपको लिखी हुई मिल जाएगी। समझ में आ रहा है? ये मैंने सैरीन लगाया था, इसमें एक, अ, ओ एच वाटर मॉइटी यहाँ से बाहर की तरफ रिलीज हो जाती है, क्लियर। प्राइमरी मेटाबोलाइट ऐसा जिसमें लेसिथिन प्रेजेंट है, मोस्ट ट्रिकी क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन के अंदर सोचना पड़ता है बेटा। Next, how many of the structure are given are spotted by the incomplete cartilaginous ring. आ जाओ भाई, human physiology, breathing and exchange of gases, second page, second page पे आपको बताया हुआ है ट्रैकिया के अंदर होते हैं, यस। प्राइमरी ब्रोंकाई में, yes. Secondary bronchi, yes. Tertiary bronchi, tertiary bronchi, yes. Initial bronchioles, yes. क्या एल्वियोलाई के अंदर होते हैं? नो। तो कितनी स्ट्रक्चर ऐसी हैं जिनमें इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग आपको देखने को मिलेंगे? ट्रैकिया, Primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi and initial. 1 2 3 4 5, answer is 5। Clear? Important अच्छा क्वेश्चन है जो स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा सिंपल क्वेश्चन और आपकी एनसीईआरटी के अंदर मेंशन है। In a healthy individual 100 ml of blood has 40 ml of carbon dioxide, 4 ml of oxygen, 12 to 16 gram of haemoglobin. 100 ml के अंदर 12 to 16 gram of haemoglobin, 4 millimole of glucose, no. तो आंसर इज 3। डायरेक्ट आपकी एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है। बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन के अंदर जब आप जाएंगे तो आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, अच्छे से देखें। Next, the opening of the right and the left ventricle, opening of the right and the left ventricle in pulmonary artery and aorta, aorta respectively. Opening of the right and the left ventricle, अरे भाई right and left ventricle, right की एंड, uh, और ये दोनों, ठीक है, guarded by the valve that remains open during. अरे भाई जब इनका सिस्टोल चल रहा होगा तो यहाँ जो सेमिल्यूनर वाल्व्स होंगे, यहाँ जो सेमिल्यूनर वाल्व्स होंगे वो क्या होंगे, ओपन होंगे। और कब, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पर, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे ये दोनों ओपन रहेंगे, जिसमें ट्राइकास्पिड एंड बाइकास्पिड बंद रहेंगे। तो आंसर इज डी। क्लियर? क्या बोला गया है कि जो बाहर की तरफ ब्लड लेकर के जाता है, जो बाहर की तरफ ब्लड लेकर के जाता है, यहां आपसे पूछा यह गया है कि जो बाहर की तरफ, अ, ब्लड लेकर के जाता है, जनरल अगर आप देखें, ये मैंने एक ड्रॉ किया ना डायग्राम, एक रफ डायग्राम बनाया है, तो यहाँ पर जो वाल्व आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ जो वाल्व देखने को मिलेंगे, यहाँ पे ट्राइकस्पिड होगा, यहाँ बाइकस्पिड होगा, तो ये दोनों सिस्टोल में जाएंगे तब जाकर के ये दोनों ओपन रह पाएंगे ना, जो आपको, अ, एओर्टा, पल्मोनरी, अ, आर्टरी और एओर्टा पे वाल्व देखने को मिल रहे हैं। Clear? So answer is, answer is 4। समझ में आया आप सभी को? नेक्स्ट क्विक जल्दी से एनालाइज करें भाई, इसको अच्छे से देख लें। ये बाइकस्पिड वाल्व है जो बाईं साइड में, अ, दाईं साइड में, देखो बाईं साइड के अंदर बाइकस्पिड, तो दाईं साइड में कैसे हो जाएंगे, ट्राइकस्पिड। एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, ये भी एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन आप लोगों के लिए चुना गया है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। इन सभी के बीच में जो वॉल होती है, inter atrial, interventricular, most important question है। एट्रियोवेंट्रिकुलर जो लाइन आपको देखने को मिलती है कैसा होता है, इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन अभी सॉल्व करेंगे अपने, और इस साल आ सकता है आपके NEET एग्जाम के अंदर। देखिए आप। Next, juxtaglomerular apparatus is a specialized sensitive, specialized, uh, sensitive, uh, region formed by the, uh, cellular modification in, किसके सेलुलर मॉडिफिकेशन से ये आपको, uh, देखने को मिल रहा है? पेज नंबर 290।
Page number 294 NCERT के अंदर पेज नंबर 294 पे जब आप जाएंगे तो आपको सेकंड पैराग्राफ के अंदर chapter number 19 excretory product and their elimination, page number 294 पे जब आप देखेंगे सेकंड पैराग्राफ के अंदर क्लियर कट आपको डिफाइन किया हुआ है कि जब, जब आप इधर देखिए, एक बोमन कैप्सूल मैंने ये बनाया है, ये बोमन कैप्सूल मैंने बनाया, इधर एक रफ डायग्राम बना रहा हूं, इस रफ डायग्राम को अच्छे से एनालाइज कर लें आप, है ना। ठीक है, अब यहां से मैं इसका कलर चेंज कर रहा हूं ताकि आप समझ पाएं, ताकि आप समझ पाएं। यहां से मैं इसका कलर चेंज कर रहा हूं, इसका ये डीसीटी इसके, इसके माउथ की तरफ से होकर के निकलता है। अगर आप इसका डीसीटी देखें, इसके माउथ की तरफ से होकर के निकलता है, और यहां पर, यहां पर एंट्री जो इसका एफरेंट आर्टीरियोल है और ये इसका इफरेंट आर्टीरियोल आपको देखने को मिलता है। इन दोनों को ये जब बाहर की तरफ आता है, ये जो डीसीटी यहां से, ये जो इसका डीसीटी इसके पास से होकर के निकलता है और निकलने के बाद में यहां पर मान लीजिए आपको कलेक्टिंग डक्ट देखने को मिल रहा है। जब डीसीटी मैंने इसको कट कर दिया, डीसीटी को मैंने कट कर दिया, डीसीटी ये क्या आपका डीसीटी और एफरेंट आर्टेरियोल, इन दोनों की जो अटैचमेंट है यहाँ पे आपको जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस देखने को मिलता है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स देखने को मिलती है, जिनके अंदर बिल्ट इन मैकेनिज्म होता है for the maintenance of the glomerular filtration rate. NCERT के अंदर क्लियर कट मेंशन है, ध्यान रख लेना। सो आंसर इज पीसीटी, पीसीटी तो कट हो जाएगा और डीसीटी के साथ में क्या आ जाएगा, एफरेंट आर्टेरियोल जो एंट्री लेता है बोमन कैप्सूल के अंदर, उसके साथ में आपको देखने को मिलेगा। और जो हेनले लूप है, ये इसका पीसीटी, ये हेनले लूप का डिसेंडिंग, ये हेनले लूप का असेंडिंग, फिर जो डीसीटी है वो इसकी, इसके बोमन कैप्सूल के पास से होकर के निकल रही है, और उन दोनों की जो अटैचमेंट है एफरेंट आर्टेरियोल के साथ, यहां पर आपको जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स मॉडिफाइड हो जाती हैं, कुछ सेल्स जो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स की तरह कंसीडर होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर से बता रहा हूं, जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस की जो फॉर्मेशन होती है, जो जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस आपको देखने को मिलता है, वो एक बिल्ट इन मैकेनिज्म, खुद के पास किडनी के पास ऐसा मैकेनिज्म है कि अगर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कम हुआ तो ये यहां से रेनिन को रिलीज कर देगा। समझ में आ रही है बात? रेनिन रिलीज करेगा तो रेनिन वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर की तरह भी वर्क करता है और जाकर के एंजियोटेंसिनोजन मैकेनिज्म को भी एक्टिवेट करता है, renin angiotensinogen mechanism. Clear? So answer is 2। Next, कुछ क्वेश्चन पे जो टाइम लगाया जा रहा है उसके अंदर आपको 3-4 क्वेश्चन एक साथ मिल रहे हैं, ये ध्यान रखना। Next, the select, uh, select the correct, uh, set of the bone which are equal in the number of human body. हाँ जी, ह्यूमन बॉडी के अंदर इनका नंबर कैसा मिलेगा आपको? इक्वल। फ्लेंजेस कैसी होती हैं? Phalanges bone and facial bone. Phalanges कैसी होती हैं बेटा? फ्लेंजेस कैसी हो-, कितनी होती हैं? और, अ, फेशियल बोन कितनी होती है? फेशियल बोन तो होती है आपकी 14, कितनी होती हैं?
14। फेशियल कितनी होती है? 14। और, अ, जो फ्लेंजेस होती हैं वो कितनी होती है सर? वो भी तो 14 होती है। ओ भाई 14, 14, 28, 14, इसमें मेंशन थोड़ी किया, लेग की बोला है, हैंड की बोला है। टोटल कितनी होती हैं? 28 एंड 28। तो ध्यान रख लेना ये कितनी है, 14 इधर, 14 इधर, 14 लेग में, 14, अ, लेफ्ट लेग के अंदर। तो फ्लेंजेस का टोटल नंबर आपके पास में कितना हो जाएगा? 14 मल्टीप्लाइड बाय 4। पाम बोन कितनी होती है? 5। मेटाटार्सल कितनी होती हैं? 5। पाम कितनी होती है? पाम मेटाकार्पल्स 5, और पाम बोन भी, मेटाटार्सल भी कितनी होती है? 5। क्रेनियल कितनी होती है बेटा? 8। क्रेनियल कितनी होती हैं? 8। रिस्ट बोन कितनी होती है? Wrist bone, correct set of the bone are equal in number of human body. Cranial भी 8 होती है और रिस्ट भी तो 8 होती है। क्रेनियल कितनी? अरे भाई क्रेनियल कितनी होती है? स्कल के अंदर आपको, अगर स्कल की बात करता हूं तो स्कल के अंदर आपको कितनी देखने को मिलती है? क्विक जल्दी से अपना आंसर जो है वो ड्रॉप करें। अरे भाई हायोइड कितनी होती है? एक होती है। पटेला कितनी होती है? एक होती है। हायोइड कितनी होती है? एक होती है। पटेला कितनी एक होती है। टोटल कितनी होती है? टोटल पटेला कितनी है? दो। भाई दो है ना लेग, हायोइड तो एक सिंगल होता है, और पटेला कितनी होती है? दो। तो ये ऑप्शन आपका आ गया। फ्लेंजेस 14 इंटू फोर कर देता हूं मैं, और इधर क्या आ जाएगी? फेशियल बोन कितनी होती है? 14, ये गया। अब आती है पाम 5 होती है, मेटाटार्सल 5 होती है, आंसर आपके पास में आ गया। But what about the cranial bone and wrist bone? Wrist bone आपके पास में कितनी हो गई? 8। जो कार्पल्स हैं वो कितनी होती हैं? 8, जिनके अंदर ग्लाइडिंग आपको मूवमेंट देखने को मिलती है। But what about the cranial bones? Cranial के अंदर क्या क्या आता है बेटा? क्रेनियल के अंदर आपका, क्रेनियल के अंदर आपका skull plus facial plus ear ossicles, malleus incus stapes plus hyoid, plus hyoid. तो 1 ये होती हैं, 6 ये होती हैं, 14 ये होती हैं और 8 ये होती हैं। 8 और ये कितनी होगी? 22, 22 और 6, 22 और 6, 28 और 1, 29। टोटल कितनी होती हैं? 29। सो आंसर इज 2। ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना, मोस्ट इंपोर्टेंट और ऐसा क्वेश्चन है जिसमें अच्छे अच्छों के धुएं जो है निकल जाते हैं। ये देख लो आप, सोच समझ करके आंसर देने हैं, पेपर के अंदर गड़बड़ मत करना। ये क्वेश्चन दिखा देना आप किसी को, आपको समझ में आ जाएगा क्या है। जो बोल रहे हैं ना मेरे को लोकोमोशन एंड मूवमेंट आता है, करो भाई क्वेश्चन, लोकोमोशन एंड मूवमेंट आता है तो पता चल जाएगा। Next, visceral, visceral neural system is a part of the peripheral nervous system, 100% true है, विसरल पेरिफेरल का पार्ट है, ठीक है। The nerve fibre of the PNS are all are all of three type, unipolar, bipolar, अरे भाई मल्टीपोलर। पीएनएस के अंदर क्या मिलते हैं आपको? मल्टीपोलर न्यूरॉन्स आपको देखने को मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? मल्टीपोलर्स। देखो भाई सीधी सी बात है, दो तरह के आपको जनरल अगर अपने बात करते हैं, एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर कैसे मिलते हैं आपको? नॉन पोलर होते हैं हाइड्रा में। एम्ब्रियोनिक स्टेज में कैसे होते हैं? एम्ब्रियोनिक स्टेज में कैसे होते हैं? यूनिपोलर कंडीशन। बाइपोलर कंडीशन अपने अपने जितने भी सेंसरी स्ट्रक्चर्स होती हैं वहां पे आपको देखने को मिलेंगे। और मल्टी मल्टीपोलर जो होते हैं वो आपको जो एडल्ट स्टेज देखने को मिलती है, जिसमें पूरी बॉडी के अंदर आपको मल्टीपोलर ही देखने को मिलते हैं। एडल्ट स्टेज की बात कर रहा हूं मैं, क्लियर? तो आंसर is, तो answer is only A is correct, answer is C. Next देखो भाई जल्दी से क्विक, आपसे पूछा हुआ है कि इनकरेक्ट मैच इनमें से बताइए। इनकरेक्ट मैच आपको बताना है। Select the incorrect match. Hypothalamus basal part of the diencephalon 100% true है। Pineal gland dorsal side of the forebrain. Pineal gland कहाँ प्रेजेंट होती है? ये बॉक्स बना रहा हूं बेटा मैं, ये बॉक्स बना रहा हूं, इस बॉक्स के अंदर आप अच्छे से देख लें, इस बॉक्स के अंदर ये इसका बैक साइड, ये डोर्सल साइड और ये वेंट्रल साइड, और पीनियल ग्लैंड डोर्सल साइड और फोरब्रेन बिल्कुल सही है। Thymus behind the sternum, sternum के पीछे होती है, और वेंट्रल टू एओर्टा आएगा, डोर्सल टू एओर्टा नहीं आएगा, वेंट्रल टू एओर्टा, तो इनकरेक्ट तो यही होगा। और adrenal gland anterior part of the kidney 100% true है, anterior part of the kidney, clear. तो जनरल पॉइंट है जो आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाइए, which one of the following disease under production of the hormone alters the carbohydrate metabolism. Most important है, इस साल आपके एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। ये डिफाइन करता है एड्रिनल ग्लैंड के अंदर कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को चेंज करता है अंडर प्रोडक्शन की वजह से, जो आपके ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स देखने को मिलते हैं, causing the acute weakness and fatigue and the lead to the bronze like pigmentation of the skin. Major चीज क्या है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को कम करता है, दैट इज एडिसन डिजीज। किसको लीड करता है ये? Addison disease. Clear. Girls disease thyroid की, थायरोक्सिन हार्मोन की वजह से, डायबिटीज मेलिटस जो होता है वो पैंक्रियाज इंसुलिन का सिक्रीशन अगर कम हो जाए, और ग्रेव डिजीज ये भी आपको किससे देखने को मिलती है? हाइपरथायरॉयडिज्म। एक होता है हाइपोथायरॉयडिज्म, एक होता है हाइपरथायरॉयडिज्म, ठीक है। तो ध्यान रखना, ग्रेव डिजीज, ग्रेव डिजीज किसकी वजह से है? थायराइड ग्लैंड के अंदर किसी भी तरीके की डिजीज कंडीशन की वजह, ये बोल सकते हो कि थायराइड ग्लैंड के अंदर जो हार्मोन्स हैं उनके एक अंडर प्रोडक्शन से या ओवर प्रोडक्शन से। ग्रेव डिजीज जो होती है वो अंडर प्रोडक्शन से होती है या फिर ओवर प्रोडक्शन से। गोइटर होता है अंडर प्रोडक्शन से, और जो ग्रेव डिजीज होती है वो ओवर प्रोडक्शन से। आंखें जो बाहर की तरफ निकली हुई दिखाई देती हैं, गला जो होता है वो ग्लैंड जो आपको देखने को मिलती है, जो मेनली इसके अंदर exophthalmic goitre, Grave disease. Clear.
नेक्स्ट सुने, मैच द कॉलम है और पूछा क्या है कि इनमें से सही विकल्प को चुनिए। गोर्गोनिया, गोर्गोनिया के अंदर मेटाजेनेसिस होता ही नहीं है। Fasciola complete digestive tract, incomplete digestive tract आपको देखने को मिलेगा। ऑफ्यूरा, रेडुला, ऑफ्यूरा तो स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा, मतलब, अ, फिश जो, अ, इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है। ऑफ्यूप्लूटियस ऑफ्यूरा अगर आपको पता हो तो ब्रिटल स्टार जानते हो, और रेडुला इसके अंदर देखने को नहीं मिलता, आंसर तो फोर आ गया। फेदर लाइक गिल्स, ऑफ्यूरा, ऑफ्यूरा जानते हो? ऑफ्यूरा, ऑफ्यूरा इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है। किसका मेंबर है? इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है। और, अ, सैकोग्लोसस स्टोमोकोड होता है, open circulatory system, Hemichordata, answer is four. General point है जो आपको पता होनी चाहिए। इधर पेट्रोमाइजोन, हाँ जी, Petromyzon unpaired fin sucking and circular mouth 100% true है। Pristis placoid scales and ventrally located mouth 100% true है। पूछा आपसे इनकरेक्ट है बेटा, फिर सुन लो। Hippocampus internal fertilization and ventrally located mouth, ventrally located mouth तो नहीं, टर्मिनल साइड पे माउथ होता है और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। भाई हिप्पोकैम्पस किसमें आता है? बोनी फिशेस की कैटेगरी में आता है। इक्थियोफिश स्केल लेस, अ, बॉडी होती है और थ्री चैम्बर हार्ट होता है, ये एम्फीबियन का मेंबर है, ठीक है। आंसर इज थ्री। हिप्पोकैम्पस जानते हो? <clears throat> हिप्पोकैम्पस जो, अ, सी हॉर्स जिसको अपने बोलते हैं, और इसमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा और टर्मिनली लोकेटेड माउथ इसमें देखने को मिलता है। सो दोनों ही क्या है, गलत है। So answer is three. Periplaneta americana, sense organ are antennae, egg, eyes, maxillary palp, labial palp 100% true है। Hemolymph is composed of a colorless plasma and hemocyte 100% true है। Collateral gland, spermatheca and the caudal style are the paired structure in the female. Caudal style, caudal style तो ओनली मेल के अंदर प्रेजेंट होता है, तो सी क्या हो गया ऐसा गलत, सी गलत हुआ, आंसर आ गया ना। देखो अब सी गलत हुआ, तीन ऑप्शन में है। सी हम अच्छे से जानते हैं कॉडल स्टाइल किसमें होता है, मेल में होता है। इसने क्या लिखा, फीमेल के अंदर। पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना कॉकरोच के अंदर कहां होगा, ये मेल के अंदर होता है, तो ये गलत हुआ। Vas deferens opens through the ejaculatory duct into a seminal vesicle of the mushroom gland. इसमें क्या गलत है भाई? वास डिफरेंस, एनसीईआरटी की लाइन ढंग से देख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, यहां पर भी गलती करवाई हुई है। Vas deferens opens through seminal vesicle into, into the ejaculatory duct of a mushroom gland. अच्छे अच्छों को नहीं पता चलेगा जब ये पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना की स्टेटमेंट आ जाएगी, ध्यान रखना। Vas deferens opens through seminal vesicle into ejaculatory duct of a mushroom gland. Important है, अच्छे से देख लें, ध्यान से देख लें, एक एक पॉइंट मैंने आपको डिफाइन कर दिया बेटा, ठीक है।
हाँ, कोडल स्टाइल एनल स्टाइल एक ही होता है बेटा, कोडल स्टाइल और एनल स्टाइल एक ही चीज है बेटा। नेक्स्ट क्विक, ज्यादा टाइम अब वेस्ट नहीं करेंगे। इधर देखिए आप, select the number of the sperm and ova produced by 100 primary spermatocyte. 100 primary spermatocyte, primary spermatocyte से एक से चार बनते हैं और प्राइमरी oocyte एक से एक बनता है। तो 100 प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से तो कितने बन जाएंगे, 400 स्पर्म्स बन जाएंगे, स्पर्मेटोजोवाज बन जाएंगे, स्पर्म्स बन जाएंगे। और ओवाज कितने बनेंगे, ओवाज बनेंगे 100। और पहले किसको पूछा है, पहले पूछा है स्पर्म और फिर ओवा, तो 400 और 100, 400 और 100, आंसर इज 3। दिख रहा है आपको भाई, एक सिंगल प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से फोर, फोर आपको स्पर्म देखने को मिलते हैं। और प्राइमरी ऊसाइट की अगर बात करें तो प्राइमरी ऊसाइट से एक पहले पोलर बॉडी डीजनरेट हो जाती है, एक बाद में डीजनरेट हो जाती है, तो एक ही ओवम मिलता है। सो 100 से 100 ही मिलेंगे। सो आंसर इज 3। इधर पूछा है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। फर्स्ट क्या दिया है बेटा, फर्स्ट दिया आपको vault prevent the meeting of the sperm and ovum, 100% true है। Spermicidal gel is only use by female, 100% true है। Diaphragm prevent the entry of the semen into the female reproductive, entry को प्रिवेंट नहीं करता है, फिजिकल मीट को रोकता है डायफ्राम, एक बैरियर की तरह वर्क करता है, एंट्री को प्रिवेंट नहीं करता है। और निरोध मेल कॉन्डम ब्रांड है, बिल्कुल सही है। So answer is 3। Incorrect statement पूछिए एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 4 रिप्रोडक्टिव हेल्थ ट्वेल्थ एनसीईआरटी का बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और one of the most important question अभी तक NEET हिस्ट्री के अंदर ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया है और पूछा जा सकता है यहां जहां से ये क्वेश्चन बनाया है। बता सकते हो कहां से है ये? इवोल्यूशन। इवोल्यूशन के अंदर जो आपको पूरा, अ, जियोलॉजिकल टाइम पीरियड स्केल के अकॉर्डिंग डिफाइन किया हुआ प्लांट्स और एनिमल्स को 7.9 और 7.10 फिगर अगर आप जाकर के एनालाइज करेंगे, 7.9 जिसमें प्लांट्स के बारे में डिफाइन किया हुआ है, the common ancestor of all bryophytes, all bryophytes and tracheophytes आपसे पूछा हुआ है। इनके कॉमन एंसेस्टर आपको बताया, क्लोरोफाइट एंसेस्टर बताया हुआ है, फिर ट्रैकियोफाइट बताया हुआ है, फिर राइनिया टाइप बताया है, फिर साइलोफाइटोन बताया हुआ है। जैसे जैसे अब ट्रैकियोफाइट और, अ, आपका, अ, जो आपका ब्रायोफाइट है, वो जो यहाँ से एक बल्ब निकल रहा है, बल्ब निकल रहा है ब्रायोफाइट, इनके एंसेस्टर क्या है, क्लोरोफाइट एंसेस्टर, जो सबसे बॉटम के अंदर आपको दिए हुए हैं। ध्यान रख लेना, वहां पे सबसे बॉटम में आपको क्या दिया हुआ है, क्लोरोफाइट एंसेस्टर। क्लोरोफाइट एंसेस्टर के बाद में सेकंड आपको दिया हुआ है ट्रैकियोफाइट, ट्रैकियोफाइट और ट्रैकियोफाइट, और इन दोनों के बीच में से एक बल्ब निकल के जा रहा है जो ब्रायोफाइट को डिफाइन करता है। So answer is 3। Most important question है, पूछ लेना आप किसी से भी अच्छे से समझ में, जिस, जिस स्टूडेंट ने बहुत अच्छे से 7.9 नंबर फिगर को एनालाइज किया है वही ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकता है, अदरवाइज ये क्वेश्चन सॉल्व होने वाला नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्विक अच्छे से देखें। नेक्स्ट।
क्या डिफाइन किया है? इनमें से कितने स्टेटमेंट सही है? Plasmodium infected infected ruptured RBC release the hemozoin responsible for the chill and high fever reoccurring in 3 to 4 days, true है। Dysentery, plague and diphtheria are bacterial disease, 100% true है। Subsequent exposure with the same pathogen uh, elicit a highly intensified amnestic immune response. क्या पूछा है? करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है ना आप लोगों से, ठीक है। और फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड सही है, थर्ड भी सही लग रहा है। Fourth number IgE type of antibodies, anti antibodies are produce against the allergen that elicit the exaggerated immune response. Exaggerated immune response ये शो करती है, बिल्कुल सही है। और third number subsequent exposure with the same pathogen elicit the highly intensified amnestic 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 anamnestic anamnestic response होता है बेटा, एमनेस्टिक रिस्पॉन्स नहीं होता है, एनामेस्टिक रिस्पॉन्स होता है, ध्यान रख लेना। थर्ड स्टेटमेंट क्या है इसका? गलत। बाद में जो बढ़ा हुआ आपको देखने को मिलता है ना, उसके लिए एनामेस्टिक रिस्पॉन्स वर्ड यूज किया जाता है। NCERT chapter number 8 human health and disease, human health and disease के अंदर जैसे ही आप इम्यूनिटी के अंदर जाएंगे, इम्यूनिटी के अंदर जहाँ पे सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी आपको दी हुई है, जो एक है आपकी इनेट इम्यूनिटी और एक आपकी एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड इम्यूनिटी के फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर लास्ट थ्री लाइन्स के अंदर बोल्ड कर करके आपको ये वर्ड लिखा हुआ मिल जाएगा, जाकर के देख लेना। सी इसका स्टेटमेंट गलत है, सो आपसे करेक्ट पूछे, करेक्ट का आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन 4। आंसर इज, मतलब कितनी स्टेटमेंट सही है? 3। How many of the DNA will be formed from the DNA after the 4 cycle of PCR? PCR के 4 साइकिल लगाने हैं भाई, तो एक साइकिल के अंदर एक से कितने बनते हैं? एक, एक, एक डबल सेंटर से कितने बनेंगे? 2, 2 से कितने बन जाएंगे? 4, 4 से कितने बन जाएंगे? 8, 8 से कितने बन जाएंगे? 16। तो एक साइकिल में 2 बनेंगे, दूसरे साइकिल में 4 बनेंगे, तीसरे साइकिल में 8 बनेंगे और चौथे साइकिल में 16। अरे भाई सीधी सी बात है, डबल ऐसा आपको देखने को मिलेगा, तो एक इधर बनेगा एक इधर, तो ये कितने हो गए फर्स्ट साइकिल के बाद में कितने हो गए? 2। अब ये दोनों बिहेव करेंगे एज एन, एज एन टेम्पलेट, तो 2 से कितने बनेंगे? 2 से बनेंगे 4, तो सिंगल से 2 बन रहे, 2 से कितने बनेंगे? 4, 4 से कितने बनेंगे? 8, 8 से कितने बनेंगे? 16। तो एक साइकिल, 2 साइकिल, 3 साइकिल, 4 साइकिल, 4 साइकिल के बाद कितने मिल जाएंगे? 16। Next, choose the correct state of the primary metabolite. Most important, अच्छे से देख लें इस क्वेश्चन को, मतलब यहाँ गलती होने के चांसेस अच्छे खासे हैं। करक्यूमिन सेकेंडरी मेटाबोलाइट, जिसको टेबल याद है वही सॉल्व कर सकता है। आपसे पूछा नहीं सेकेंडरी मेटाबोलाइट, बट टेबल जिसको याद है वही सॉल्व कर सकता है ये क्वेश्चन। इधर देखो, Glucose, cellulose, valine, vinblastine, tyrosine, बचा क्या आपके पास में? एक। Answer is 4, answer is 4। Clear? ध्यान रखना बेटा, पेज नंबर 145, 145 और 146, 145 पे सारे डायग्राम दिए हुए हैं और 146 पे आपको सेकेंडरी मेटाबोलाइट का टेबल दिया हुआ है। 146 पे आपको सेकेंडरी मेटाबोलाइट का टेबल दिया हुआ है। Clear? So answer is 4। Next, choose the incorrect statement. Incorrect statement आपसे पूछी है भाई। SA node maximum action potential सही है, लब लॉन्गर हार्ट साउंड होती है and the beginning of the ventricular systole 100% true है। Closure of the, uh, atrial, atrioventricular valve and the beginning of the ventricular systole की वजह से प्रोड्यूस होती है। QRS complex depolarization of ventricle, yes. Hypertension 140 90, hypertensive ये तो नॉर्मल रेंज है। Next, the functional unit of the contraction, uh, contraction is the portion of the myofibril present in between two successive Z line. Contraction भाई, uh, फंक्शनल यूनिट पूछी है और ज-, सा-, दो सक्सेसिव जो myofibrils, uh, present in between the two successive Z line, two successive Z line के बीच में आपको इसकी फंक्शनल यूनिट क्या मिलती है? सार्कोमियर। क्या मिलती है? सार्कोमियर आपको देखने को मिलेगी। तो ध्यान रखना जो फंक्शनल यूनिट डिफाइन की हुई है, फंक्शनल यूनिट डिफाइन की हुई है इन दोनों जेड लाइन के बीच में, तो क्या बोलते हैं? सार्कोमियर। क्या बोला जाता है? सार्कोमियर। तो two successive Z line, first ये आ जाएगा। Next, single membrane bound cell organelle. Single membrane bound cell organelle कौन कौन सा है? क्या माइटोकॉन्ड्रिया है, क्लोरोप्लास्ट है, राइबोसोम होता ही मेम्ब्रेन लेस है, राइबोसोम होता ही मेम्ब्रेन लेस है। एनसीईआरटी, ओल्ड एनसीईआरटी पेज नंबर 126, 126 नीचे से सेकंड एंड थर्ड पैराग्राफ जिसमें लिखा हुआ है माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेन है, सिंगल मेम्ब्रेन है, उसके बिहाफ पे आपको अच्छे से प्रिडिक्ट करना है। क्लियर? देखिए आप अ, अच्छे से एनालाइज करें क्या गिवन है कि आपको सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड पूछा है, आंसर क्या आ गया आपका? लाइसोसोम। वहां पे double membrane bound, single membrane bound सारे आपको दिए हुए हैं। Which one of the following plastid is store house of the protein? Protein के लिए एमाइलो, एमाइलो स्टार्च के लिए होगा, इलायो, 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 इलायो ऑयल के लिए हो गया, क्रो-, क्रोमोप्लास्ट कलर पिगमेंट के लिए हो गया, एल्यूरोप्लास्ट एल्यूरो प्रोटीन, प्रोटीन आर और ई, ई और आर protein, amylo amylo starch, elaio O I O I L O L, chromoplast coloured. याद रखने का तरीका है, कंफ्यूज होते हो इसके अंदर। एल्यूरो, एल्यूरो में आर और ई प्रोटीन, ध्यान रखना। और पूछा किसका है, कौन से प्लास्टिड, प्रोटीन की स्टोरेज के लिए पूछा है। सो आंसर इज 2।
Next, crossing over occurs. Crossing over कब होता है बेटा? क्रॉसिंग ओवर तो होता है पैकाइटिन स्टेज के अंदर, प्रोफेज फर्स्ट की, प्रोफेज फर्स्ट की, प्रोफेज फर्स्ट की, प्रोफेज फर्स्ट की पैकाइटिन में। ठीक है आपको पूर्वावस्था की पैकाइटिन के अंदर आपको क्रॉसिंग ओवर देखने को मिलता है। मियोसाइट के अंदर कितने क्रोमोसोम है? 24 in G1 phase. What will be the number of the chromatid in each of the cell formed after meiosis second? 24 chromosome है, तो मियोसिस 24 क्रोमोसोम कब है? जी वन में है बेटा। क्या जी वन में बोला है ना? जी वन के अंदर क्रोमोसोम कितने हैं? 24, ये रे 24 क्रोमोसोम मान लो। एस के अंदर कितने होंगे? 24, तो ये 24 एस के अंदर हो गए बेटा, 12 जोड़ी हो गए ना, ये मान लीजिए 12 पेयर है, हैं। अब इसके बाद में जी टू आएगा, फिर क्या होगा? मियोसिस फर्स्ट। मियोसिस फर्स्ट होगा तो एक 12 तो एक में चले जाएँगे और 12 आपको एक में देखने को मिलेंगे। अब क्या होगा? मियोसिस सेकंड। मियोसिस सेकंड में ये दोनों आपस में स्प्लिट होंगे तो 4 सेल बनेंगी, 4 सेल बनेंगी तो चारों के अंदर 1 2 3 और 4, 12 इसमें 12 12 12 और 12। तो number of chromatid after meiosis second, meiosis second number of chromatid पूछा आपसे, है ना, तो 12 हो जाएँगे भाई। डॉटर सेल के अंदर हाफ तो होगा ना कंटेंट, तो कितना आ जाएगा? Answer is 12। Next, select the odd with respect to the classification of mango. भाई आप अगर आपको पता चल रहा हो, मैं हर एक सेशन के अंदर 1.1 टेबल से क्वेश्चन उठा रहा हूं, दिख रहा है आपको ये? इधर देख लो, फैमिली क्या है? पोएसी। फैमिली पोएसी किसकी होती है बेटा? वीट की फैमिली होती है। Order Sapindales, class dicotyledon, division Angiospermae, बिल्कुल सही है। क्लासिफिकेशन के इसके, अ, रिस्पेक्ट में कौन सा ओड है? फैमिली कैसी होती है इसकी? हाँ जी, कोई लिखेगा फैमिली जल्दी से, क्विक फैमिली लिखिए। एनाकार्डिएसी। कैसी फैमिली होती है? एनाकार्डिएसी आपको देखने को मिलती है। So answer is, answer is 1। Next question का आंसर आप ही ड्रॉप करने वाले हो। Protein rich layer pellicle present in, quick जल्दी से आप अपना आंसर ड्रॉप करें। Protein rich layer pellicle present in, quick जल्दी से आप अपना आंसर जो है वो ड्रॉप करें। हाँ जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से बोल रहा हूं, इस सेशन के अंदर जो जो क्वेश्चन आप लोगों से डिस्कस किए जा रहे हैं, पेलिकल, ये पेलिकल आपको तब याद आएगा जब पेपर के अंदर लिख-, आप बैठे होंगे और आपको पेलिकल पे बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेगा। Eleventh NCERT, eleventh NCERT chapter number 2 biological classification का पेज नंबर 21 जाकर के सेकंड पैराग्राफ आप जाकर के देखना। सेकंड पैराग्राफ के अंदर आपको यूग्लिनॉइड के अंदर लिखा हुआ मिलेगा पेलिकल एक प्रोटीन रिच लेयर आपको देखने को मिलती है यूग्लिनॉइड्स में। तो आंसर इज 1।
Next, which one of the following given feature is true about the viroid? Viroid के लिए इनमें से ट्रू कौन सा है? They have the DNA, no, they have low molecular RNA आपको देखने को मिलता है as an genetic material. They are discovered by the T O Diener, yes. Capsomere are present, absent होता है। लार्जर देन वायरसेस, वायरसेस से कैसे होते हैं? स्मॉल होते हैं। Answer is, answer is two, answer is two. NCERT आपको सर कहाँ दिया हुआ है बता देता हूँ, ये लो 11th NCERT, according to old NCERT chapter number 2 biological classification, page number 27, page number 27, second paragraph, lichen के जस्ट ऊपर प्रियोन और आपको वायरोइड डिफाइन किए हुए हैं, ठीक है। देखिए आप NCERT 11th NCERT chapter number 2 biological classification page number 27, according to old NCERT बोल रहा हूँ। 23 पे आपको फंजाई मिल जाएगा, 24 के अंदर एस्को बेसिडियो डिटीरो मिल जाएगा, 25 पे आपको प्लांटी एनिमेलिया और ए सेलुलर वाले मिल जाएंगे, 26 पे डीजे इवानोवस्की बेंजेरिक वगैरह डिफाइन किया, और 27 पे आपको क्या दिया हुआ है? वायरोइड एंड प्रियोन। ध्यान रख लेना, अच्छे से याद होना चाहिए एक एक पॉइंट। इधर इनकरेक्टली मैच, इनकरेक्टली मैच इनमें से कौन सा है बेटा? माइक्रोफिलस सेलेजिनेला के अंदर होती छोटी छोटी पत्तियां हैं, मैक्रोफिलस फर्न में होती बड़ी बड़ी पत्तियां हैं। Leafy stage present in Funaria, yes mosses के अंदर लीफी स्टेज आपको देखने को मिलेगी। NCERT chapter number 3, NCERT chapter number 3 के अंदर जो ब्रायोफाइट्स दिए हुए, ब्रायोफाइट्स का जो थर्ड पेज है, मोसेस के सेकंड पैराग्राफ, मोसेस का फर्स्ट पैराग्राफ के सेकंड थर्ड नंबर लाइन में लीफी स्टेज के बारे में डिफाइन किया हुआ, फ्यूनेरिया उसका एग्जांपल है। And well developed vascular tissue, well developed vascular tissue is found in Marchantia. Marchantia is a bryophyte और ब्रायोफाइट के अंदर वेल डेवलप्ड वेस्कुलर टिश्यू होते नहीं है। सो आंसर इज 4। स्टिल्ट रूट किसमें मिलती है भाई? स्टिल्ट रूट जल्दी से, स्टिल्ट रूट किसमें मिलता है? स्टिल्ट रूट होता है शुगर केन, किसमें होता है? शुगर केन के अंदर। क्या शुगर केन कोई एग्जाम्पल है? क्या शुगर केन एग्जाम्पल है? इसमें रेस्पिरेटरी रूट मिलता है, एलोवेरा लिलियसी फैमिली का एग्जाम्पल है, टमाटो सोलेनेसी फैमिली का एग्जाम्पल है, इसमें ये इसमें तो टैप रूट मिलेगा। मेज, शुगर केन और मेज इन दोनों में मिलता है स्टिल्ट रूट, अवस्तंभ मूल जिसको बोला जाता है ना, अवस्तंभ मूल, ठीक है। नेक्स्ट, अवस्तंभ मूल लिखा हुआ होगा ना, अच्छा स्टिल्ट रूट यहाँ पे लिखा हुआ है। Select the correct option about the monocot stem. Monocot stem के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट बताओ। तो मोनोकोट कब से सेकेंडरी ग्रोथ दिखाने लग गए भाई? पहला ही गलत है। द्वितीयक वृद्धि इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगी। हैज वेल डेवलप्ड एंडोडर्मिस, अरे मोनोकोट के स्टेम के अंदर एंडोडर्मिस होता ही नहीं है। एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के बाद में स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू और पूरा ग्राउंड टिश्यू के अंदर स्कैटर्ड वेस्कुलर बंडल होते हैं। Has scattered vascular bundle, 100% true statement है। हैज वेल डेवलप्ड पिथ, पिथ इनका डेवलप नहीं होता क्योंकि scattered vascular bundle monocot stem में देखने को मिलते हैं। That's why answer is 3। Anatomy in flowering plants, anatomy in flowering plants के अंदर आप जाएंगे तो आपको लिखा हुआ मिल जाएगा।
जल्दी से ड्रॉप कर दें, कितने नंबर पेज है, मैं तो बता दूंगा। हाँ क्विक, एनसीईआरटी चैप्टर नंबर सिक्स, सिक्स नंबर चैप्टर, इलेवेंथ एनसीईआरटी चैप्टर नंबर, चैप्टर नंबर कितना है बेटा? सिक्स, एनाटॉमी इन फ्लावरिंग प्लांट्स, ठीक है, पेज नंबर, हाँ जी हाँ जी, मैं तो लिखता जाऊंगा, आपको ही आंसर देना है। इनमें से कौन सा एक पेज चूज करेंगे आप? एक दो और लिख देता हूँ क्विक, जल्दी से, आप ही बताएंगे, मैं बताने वाला नहीं हूँ। समझ में आता है कहाँ तक पहुँच गए हम? समझ में आता है कहाँ तक पहुँच गए हम? मोनोकोट स्टेम 91, 92, 91 पे डायग्राम देख लो, 92 पे डिस्क्रिप्शन देख लो जाकर, ठीक है। Which one of the following statement is not true for the EMP pathway? EMP pathway के लिए इनमें से कौन सा सही नहीं है? Embden Meyerhof Parnas pathway, glycolysis, NCERT chapter number 14, respiration in the plant, page number 229. 229 पे जाओ, देखो 14 नंबर चैप्टर है आपका ओल्ड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। Phosphofructokinase enzyme is also known as a pacemaker enzyme, 100% true है। नेट गेन ऑफ 4 एटीपी, ना भाई ना, नेट गेन कितना होता है? 8 एटीपी का होता है। नेट बोल दिया तो 8 एटीपी है, सबस्ट्रेट लेवल बोलता तो बात अलग थी। नेट गेन ऑफ एटीपी मतलब कुछ भी नहीं दिया, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन के थ्रू है। सेकंड ही गलत हो गया इसका तो, ठीक है। 2 pyruvic acid forms, yes. Hexokinase enzyme is the first enzyme of the pathway, 100% true है। Answer is 2। Next, photosystem second. Photosystem second, it involve in the cyclic photophosphorylation. Cyclic photophosphorylation के अंदर इन्वॉल्व होता है। It attach to the oxygen involving complex, yes. It is the reaction center, 680 होता है ना बेटा इसमें। It is not present in the cyanobacteria. Answer is 2। Oxygen involving, uh, complex के साथ अटैच होता है फोटोसिस्टम 2। और 680 नैनोमीटर, 680 नैनोमीटर रिएक्शन सेंटर के अंदर आपको जो, uh, लाइट एब्जॉर्ब किस, uh, वेवलेंथ की 680 नैनोमीटर की लाइट ये एब्जॉर्ब करता है। तो आंसर इज 2। आपको सर ये फोटोसिस्टम 2 दिया कहाँ पे हुआ है? एनसीईआरटी एनसीईआरटी पेज नंबर 212 और 213 जाकर के देख लेना। और जो एग्जैक्ट लाइन आप देखना चाह रहे हो 680 वाली, ये तो आपको 211 पे मिल जाएगी। 211 पे नीचे से सेकंड पैराग्राफ, नीचे से सेकंड पैराग्राफ, वहां पे 280 और 680 और 700 दोनों के बारे में बताया हुआ है। पेज नंबर 211 नीचे से सेकंड पैराग्राफ, ठीक है, जाकर के देख लेना, वहां पे लिखा हुआ मिल जाएगा बेटा, ठीक है। नेक्स्ट, तो आगे आ जाइए। Plant hormone which shows the antagonistic, antagonistic effect to auxin with respect to the apical dominances. Auxin का एंटागनिस्टिक, ऑक्सिन का एंटागनिस्टिक तो एक ही है, साइटोकाइनिन। जिब्रेलिक एसिड किसका एंटागनिस्टिक है? एब्सिसिक एसिड का। और, अ, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन एक दूसरे के एंटागनिस्टिक होते हैं, so answer is 2। Next, clot buster agent, NCERT आ गया भाई। यहां से क्वेश्चन फिक्स है जिसके अंदर आपको स्टेटिन के बारे में बताया हुआ है, स्ट्रेप्टोकाइनेज के बारे में बताया हुआ है, जनरल जो पॉइंट बताए हुए हैं सारे पता होने चाहिए आपको। साइक्लोस्पोरिन ए के बारे में बताया हुआ है, मैच द कॉलम भी आ सकता है, सिंगल क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। इधर देखिए, स्ट्रेप्टोकाइनेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज किससे मिलता है भाई? स्ट्रेप्टोकाइनेज मिलता है स्ट्रेप्टोकोकस से। इसके अलावा आपको ट्राइकोडर्मा दिया हुआ है, एस्परजिलस दिया हुआ है, क्लोस्ट्रीडियम बोटाइलिकम, ये वही है जो डब्बा बंद के अंदर क्या करता है, इन्फेक्शन, डब्बा बंद बोतल जूस को खराब करता है। और वो एस्परजिलस, एस्परजिलस नाइगस से क्या मिलता है बेटा? क्या मिलता है? एसिटिक एसिड या सिट्रिक एसिड? सिट्रिक एसिड। क्या मिलता है? सिट्रिक। एस्परजिलस नाइगर जो होता है वो लैब वीड की तरह वर्क करता है, लैब के अंदर एज एन वीड। एस्परजिलस कौन सा एल्गी है, ब्रायोफाइट है, क्या है एस्परजिलस? हम्म, जल्दी से बताएं आप। एस्परजिल आपको ही बताना है बेटा, मैं नहीं बोलूंगा। हम्म, एस्परजिलस क्या है? एल्गी है, क्या है? ब्रायोफाइट है, क्या है? एल्गी या ब्रायोफाइट? एक आंसर। वेरी गुड, एल्गी या ब्रायोफाइट है? <laughs> बिल्कुल सही आंसर ड्रॉप करें। फंजाई है ये, क्या है एक फंजाई। अरे भाई ये पेंसिल कल मेरी तरफ से नर्स आशा लाएगी। ये पेंसिल कल मेरी तरफ से नर्स, चलो साफ साफ लिख देते हैं आपकी हेल्प के लिए। ये पेंसिल कल मेरी तरफ से नर्स आशा लाएगी। बताना तो नहीं चाहिए आप लोगों को, पर बता रहा हूं। एनसीईआरटी पेज नंबर 24 ढंग से देखें। ईस्ट, पेनिसिलियम, क्लेविसेप्स, मोरिन एंड टफल, इसके अंदर एडिबल जो फंजाई हैं, नर्स, न्यूरोस्पोरा, एस्परजिलस नाइगर, ध्यान रख लेना। एस्कोमाइसिस के जो मेंबर दिए हुए हैं ये सारे याद होने चाहिए आपको। Quick next, chromosomal complement of a person affected with the phenylketonuria. Phenylketonuria जिस पर्सन के अंदर है उसके अंदर क्रोमोसोम कैसे रहेंगे भाई? फिनाइल कीटोन यूरिया है तो डबल एक्स वाई हो सकता है, एक्स वाई या एक्स एक्स हो सकता है, एक्स ओ हो सकता है, या फिर ट्रिपल एक्स हो सकता है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ट्रिकी क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। ये एक इंसेक्टा का मेंबर घूम रहा है, ये बोल रहा है मेरा क्वेश्चन लेकर के आ गए आप, अभी आया था गायब हो गया, ये फिर आ गया। ये हनी बी है, हनी बी, और एक बार काट गई ना। इधर सुने आप भाई, ट्रिकी क्वेश्चन है। फिनाइल कीटोन यूरिया क्या है? मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है बेटा, ये कोई जेनेटिक डिसऑर्डर नहीं है, ये क्या है? एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है। और इसमें क्रोमोसोम का नंबर, क्रोमोसोम नंबर वेरी कम ज्यादा होने वाले नहीं है। या तो इसके अंदर, वो मैं फिर से बोल रहा हूँ, ट्रिकी क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है। फोर्टी फोर एक्स वाई और फोर्टी फोर एक्स एक्स किसी को भी हो सकता है भाई, पर्सन जो अफेक्टेड होता है, ऑटोसोमल डिजीज है, ध्यान रखना पहली बात, ऑटोसोमल रिसेसिव की कैटेगरी के अंदर आता है, गड़बड़ मत करना, इंपॉर्टेंट है। Answer is B, most important question और ट्रिकी क्वेश्चन है थोड़ा सा। इन आप इनमें घूमते रहते हो, कुछ ना कुछ तो चेंज हुआ होगा, टर्नर होगा या फिर क्लाइनफेल्टर होगा, कुछ तो होगा, ध्यान रखना। Next quick, enzyme which have the deoxy ribonucleic acid synthesis capability, तो पॉलीमरेज हो जाएगा, आरएनए पॉलीमरेज से तो आरएनए बनेगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज से बन सकता है क्या? यस, डी, जब आरएनए से आप क्या बनाते हो, डीएनए बनाते हो, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एक पॉलीमरेज ही तो है, और डीएनए पॉलीमरेज यस, टू और थ्री, फर्स्ट आ जाएगा answer. Next, select the incorrect statement with respect to the decomposition process. Decomposition process के रिस्पेक्ट में incorrect statement, it is a largely aerobic process. Decomposition rate is slower if detritus is rich in lignin and chitin. Decomposition rate is quicker if detritus is rich in nitrogen and water soluble substances like sugar. Organic matter ज्यादा होगा ना तो डिकम्पोजिशन अच्छा खासा आपको देखने को मिलता है। Next, warm and moist environment is unfavourable for decompose. Incorrect statement पूछा है ना आपसे, क्या हो जाएगा बेटा? इनकरेक्ट। स्लो तो हो जाती है लेकिन काइटिन मोस्ट फेमस स्टेटमेंट है ये, बार बार पूछा जाता है ये।
Warm and moist environment is unfavourable for, नहीं फेवरेबल होता है वार्म तो, वार्म एनवायरनमेंट तो फेवरेबल होता है ना। रुको भाई, ड्रॉप करो जल्दी से इसका आंसर। चारों स्टेटमेंट दोबारा से पढ़ रहा हूँ, चारों स्टेटमेंट दोबारा से पढ़ रहा हूँ, सुनिए। First one, it is a largely aerobic process, सही है। Decomposition rate is slower in, uh, lignin and chitin, बिल्कुल सही है। Decomposition rate is quicker if the detritus is, अच्छा स्लोअर का यहाँ दे दिया और आपको क्विकर दिया हुआ है। Detritus is rich in the nitrogenous and water soluble, पर ऑर्गेनिक मैटर भी इसके अंदर होता है तो, तो डिकम्पोजिशन रेट क्विकर हो जाता है ना। आफ्टर दैट क्या दिया हुआ है, warm and the moist environment favourable होता है भाई, अनफेवरेबल नहीं होता है। आंसर तो ये फोर्थ इसका हंड्रेड परसेंट इनकरेक्ट है। फोर्थ इसका कैसा है, हंड्रेड परसेंट इनकरेक्ट है। क्लियर, ध्यान रखना, आंसर इज डी। भाई जल्दी जल्दी में गलती मत करना, जैसे मैंने अभी जल्दी जल्दी के अंदर उसको, अ, सॉल्व करने की कोशिश की, ये गलती आपको नहीं करनी है। ये रहा ग्राफ इन द इक्वेशन, दिख रहा है आपको, similar kind of question. In the equation of the species area relationship establish the Alexander von Humboldt. S किसको, एस किसको रिप्रेजेंट करता है, स्पीशीज रिचनेस को रिप्रेजेंट करता है भाई। एस याद है, S is equal to C A की पावर जेड, कुछ बताया था कल, फिर आपको यहाँ पे बताया था कि ये लॉग की टर्म में log S is equal to log C plus Z log A, ठीक है। और ये किसको बताता है, ये स्लोप को डिफाइन करता है। किसको डिफाइन करता है, स्लोप। ये एक्स एक्सिस, ये वाई इंटरसेप्ट और ये वाई एक्सिस के पैरामीटर। और वाई एक्सिस पे क्या मिलता है, स्पीशीज रिचनेस। तो आंसर इज थ्री। अरे भाई कल ग्राफ ऐसा सॉल्व किया था ना एक, कि एक लिमिट तक ही आप इसको बढ़ा सकते हो। स्पीशीज रिचनेस क्या होती है, एक गिवन एरिया, एक फिक्स जो एरिया आपको देखने को मिल रहा है, जब आप उसके अंदर ढूंढना स्टार्ट किए तो आपको डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज देखने को मिली, एक डाइवर्सिटी देखने को मिली, बट एक लेवल तक की आपको नई स्पीशीज मिलेगी ना, उसके बाद आपको नई स्पीशीज मिलना क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। नई स्पीशीज रिचनेस होती है but up to a certain limit. जैसे जैसे आप एक्सप्लोर्ड एरिया बढ़ाओगे तो वो बढ़ेगी। समझ में आ रही है बात, गड़बड़ मत करना। एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के अंदर पूछा गया जो आप लोगों को सोल्व भी करवाया था मैंने। Next important point, cholesterol lowering drug आ गया भाई, उसी का दूसरा भाई। कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग ड्रग क्या होती है, स्टेटिन। और स्टेटिन वर्क कैसे करता है, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर, एचएमजी को रिडक्टेज एक एंजाइम है, एचएमजी को ए रिडक्टेज, इस एंजाइम पे इनहिबिट करता है स्टेटिन। ये कोलेस्ट्रॉल फॉर्मिंग के अंदर बीच में यूज में आता है, ध्यान रखना। और को किससे मिलता है ये, Monascus purpureus, Monascus purpureus. Clear.
बेटा शांति से आप अपने आंसर्स दें। और लास्ट के अंदर मैंने आपको बोला था कि मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, वो क्वेश्चंस के आंसर आपको इसी से, मतलब एक क्वेश्चन का आंसर आपको इसी सेशन के कमेंट बॉक्स के अंदर ड्रॉप करना है। सबसे लास्ट में आप सभी से बात करूंगा कि similar kind of question practice, plant hormone which induce the seed germination. Seed germination कौन इंड्यूस करता है बेटा? One and only seed germination जो इंड्यूस करता है, वन एंड ओनली जो सीड जर्मिनेशन इंड्यूस करता है, सीड जर्मिनेशन, सीड जर्मिनेशन जो इंड्यूस करता है वो होता है आपका जिब्रेलिक एसिड। क्या होता है? जिब्रेलिक एसिड। तो गलती मत करना इसके अंदर। Plant hormone which induce the seed germination is gibberellic acid. अब जिब्रेलिक एसिड करता क्या है? अगर एक, एक ऐसा सीड कभी आपने देखा हो, एक ऐसा सीड जो मैं यहाँ बना रहा हूँ, आपने कभी अगर देखा हो, इसमें एल्यूरोन लेयर, इसमें क्या होती है ये एल्यूरोन लेयर, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा? यहाँ पे आपको एम्ब्रियो मिलता है, ये बीच में एल्यूरोन लेयर आपको देखने को मिलती है जो थ्री एन होती है। क्या होती है? थ्री एन होती है। अब इसमें जो यहाँ पे स्टोर्ड फूड होता है, जब जिब्रेलिक एसिड आता है तो वो क्या करता है, इसको डिसोल्व करवा करके अल्फा एमाइलेज को एक्टिवेट करता है। अल्फा एमाइलेज को एक्टिवेट करेगा जो यहाँ से मोबिलाइजेशन के लिए, स्टोर्ड फूड के मोबिलाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, स्टोर्ड फूड के मोबिलाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो ध्यान रखना। और स्टोर्ड फूड जब मोबिलाइज होगा तो आपका सीड जर्मिनेट होगा। तीन वर्ड बोल रहा हूं, डेवलपमेंट, मैच्योरेशन और जर्मिनेशन। डेवलपमेंट, मैच्योरेशन और जर्मिनेशन, तीनों में डिफरेंस है, मैंने पहले भी बोला था और दोबारा बोल रहा हूं। Development, development and maturation, development and maturation कौन करवाता है बेटा? डेवलपमेंट एंड मैच्योरेशन कौन करवाता है? A B A, abscisic acid. Seed germination को इनहिबिट कौन करता है? जर्मिनेशन को इनहिबिट कौन करेगा? जर्मिनेशन को बंद कौन करेगा? ए बी ए। ध्यान रखना, मैच्योर एम्ब्रियो को मैच्योर करवाएगा, एम्ब्रियो को डेवलप करवाएगा ए बी ए, पर इसको जर्मिनेट नहीं होने देगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अच्छे अच्छे इसके अंदर मात खा जाते हैं जब वहां पे लिखा आता है डेवलपमेंट एंड मैच्योरेशन एबीए की वजह से होता है, क्योंकि हम तो ये सोचते हैं कि सीड जर्मिनेशन को तो वो तो इनहिबिट करता है, जिब्रेलिक एसिड सीड जर्मिनेशन करवाता है, उसका एंटागनिस्टिक कौन है? इसका एंटागनिस्टिक है आपका gibberellic acid, sorry abscisic acid. तो गड़बड़ मत करना, abscisic acid is responsible for the development and maturation of the seed but inhibit the seed germination. Clear? यहां पे गलती के चांसेस ज्यादा हैं, एबीए के अंदर स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखा हुआ मिलेगा आपको, गलती मत करना ये। नेक्स्ट क्या मेंशन है? The function of the cilia on the surface of the ciliated epithelia. Ciliated epithelia पे इनका फंक्शन क्या है? एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 7, 11th NCERT chapter number 7 page number 101, last three line, last three lines आप जाकर के देखें, वहां पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। क्या लिखा हुआ मिलेगा? Allow the movement of the motile ovum, no. Facilitate secretion and absorption. Cilia ही लग गए तो सिक्रीशन एब्जॉर्प्शन कहां से हो जाएगा भाई?
Move the dust particle towards the surface hollow organ like nostril to bronchiole. Nostril to bronchiole नहीं, bronchiole to nostril, बाहर की तरफ फेंकता है। And move the mucus in a specific direction over the epithelia. Answer is 4. Next, amino acid having the hydroxymethyl, amino acid having the hydroxy, hydroxy methyl, hydroxy methyl, hydroxy methyl, पहले बेटे का नाम फिर उसके बापू का नाम, हाइड्रोक्सी मिथाइल जिस चैन से जुड़ा हुआ है भाई, यहाँ पे क्या होगा, मिथाइल ग्रुप, एक हाथ इसका खाली किया तो क्या बना, सी एच टू ओ एच, पहले किसका नाम, बेटे का नाम, फिर किसका नाम, बापू का नाम, ये यहाँ से जुड़ा होगा, तो hydroxy methyl group. Hydroxy methyl किस में लगा होता है बेटा, क्या आ जाएगा, C S two O H, glycine, alanine, serine. NCERT chapter number 9 page number 145, page number 145 पे जो डायग्राम आपको फिगर्स दिए हुए हैं, 9.1 फिगर का 1 2 3 4 5, 5 नंबर फिगर जाकर के देख लेना, राइट कॉर्नर के अंदर आपको सेरिन बना हुआ मिल जाएगा। और लिखा हुआ कहाँ पे है, 144 पे ऊपर की 3 लाइनें देख लेना। आपको सर लिखा कहाँ हुआ है ये बता दो, 144 पे ऊपर ऊपर आप जाकर के देख लेना, लिखा हुआ मिल जाएगा। नेक्स्ट इधर read the following statement in double standard B DNA. Double standard B DNA, a rise in the per base pair would be 34 angstrom. पर बेस पेयर नहीं होता है, पर टर्न होता है, पहला ही गलत हो गया। Blood concentration of the glucose in a normal healthy individual is 4.2 to 6.1 millimole per liter. The difference in average energy content substrate from the stable transition stage is called the activation unstable transition state. B और सी गलत हो गया। अच्छा, ऐसे नंबर पूछे हुए हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन होते हैं ये वाले। <laughs> Heme is the prosthetic group and is a part of the active site of the catalase, 100% true है। तो second statement true and fourth statement true, so answer is 2। Next देखें आप, इनकरेक्ट अमंग द फॉलोइंग, इनमें से गलत कौन सा है? आईआरवी 2500 से 3000 होती है, ईआरवी 1000 से 1100 होता है, आरवी 1100 से 12, रेजिडुअल वॉल्यूम 1100 से 1200 ML, FRC functional residual capacity, functional residual capacity, अरे भाई functional residual capacity residual volume plus क्या होता है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ये, ये किस क्या होती है, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। तो भाई इन दोनों को जोड़ोगे ना तो 2100 और 2300, ये 2100 टू 2300 तक तो मैं कंसीडर कर सकता था, बट ये तो 3000 दी हुई है भाई, आंसर इज 4। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना, एनसीईआरटी के अंदर चैप्टर नंबर 17 breathing and exchange of gases के अंदर पेज नंबर 4, पेज नंबर 4 पे स्टार्ट हो जाता है आपका वॉल्यूम एंड कैपेसिटीज, और 5 नंबर पूरा डिफाइन किया हुआ है, गड़बड़ मत करना। नेक्स्ट देखिए, select the incorrect statement with respect to the human heart. आ गया क्वेश्चन, करो भाई सॉल्व।
Inter atrial septum thin and muscular wall true है। इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टल थिक और वॉल टिश्यू होते हैं, बिल्कुल सही है। Atrioventricular septa thick and fibrous tissue, atrioventricular valve thin and fibrous cord. Atrioventricular valve अगर आप देखेंगे आपको एंट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टा देखने को मिलता है, थिक एंड फाइब्रस टिश्यू होते हैं। Atrioventricular wall thin and fibrous cord, रज्जू नहीं होती है, वो फ्लैप ही आपको देखने को मिलते हैं और मस्कुलर फ्लैप होते हैं। कैसे होते हैं? मस्कुलर। एट्रियोवेंट्रिकुलर होते हैं ना, ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड, जो मस्कुलर फ्लैप आपको देखने को मिलेंगे। सो आंसर इज 4। ये एनसीईआरटी के अंदर एज इट इज मेंशन है, जहां पे आपकी हार्ट की स्ट्रक्चर स्टार्ट हो रही है और हम इसको पढ़ते ही नहीं है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनता है, यहां से ध्यान रख लेना और अच्छे अच्छे इस क्वेश्चन के अंदर रोएंगे। Next, cortical nephron does not differ from the juxtamedullary nephron, their number, number different होता है। Presence of the peritubular capillary, vasa recta reduce होती है, शॉर्ट हेनले लूप। भाई पेरीट्यूबुलर कैपिलरी तो दोनों में ही मिलेगी ना, हेनले लूप बड़ा छोटा हो सकता है, वासा रेक्टा रिड्यूस हो सकती है या फिर नहीं भी हो सकती, नंबर वेरी कर सकते हैं 80 to 85, uh, 10 to 15%, but peritubular capillary दोनों में प्रेजेंट होगी। सिमिलरिटी पूछी है ना, नॉट डिफर लिखा है, दिख रहा है आपको, नॉट डिफर फ्रॉम। 1 और 2 को मैच करना है। Uraemia, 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 diabetes mellitus, diabetes mellitus, jaundice and gout. Gout जो होता है यूरिक एसिड इन जॉइंट, ये तो सीधा ही आ गया। डी का फोर, डी का फोर एक ही ऑप्शन है। ए का 3 uraemia, high urea in blood. D का first diabetes mellitus, high glucose in urine, jaundice. C का deposit of the bile pigment in the skin and eyes. So answer is 3। Quick next देखें आप क्या बोला है, which one of the following 1 और 2 को मैच करना है इसमें भी, है ना। फाइब्रस जॉइंट कहाँ होता है भाई, स्कल के बीच में होता है। ए का क्या हो जाएगा 1, फर्स्ट का क्या हो जाएगा 1। Cartilaginous joint, cartilaginous joint B का क्या आ जाएगा 3, 1 और 3, 1 3 1 3 1 3 1 3। सी का, सी का 4, pivot joint between the atlas and axis, saddle joint between the carpals and metacarpals of thumb. Answer is 2। ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो इससे पहले डिस्कस हुआ था। ये देखिए, ये मैच द कॉलम डिजीज का आपको दिया हुआ है, ये क्वेश्चन आपको जो दिया हुआ है, ये, ये अगर आप ढंग से देखें आपको समझ में आ रहा होगा। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठाए हैं मैंने, इधर देखिए, breathing and exchange of gases, body fluid and circulation, आपको लगता है ना ऐसे ही बना दिया, excretory product and their elimination, locomotion and sorry excretory product and their elimination, locomotion and movement, uh, inbuilt था उसमें, इसमें लोकोमोशन एंड मूवमेंट के जॉइंट से क्वेश्चन। नेक्स्ट आ जाओ भाई, ऐसे ही नहीं बनाइए। Brain stem comprises all except mid brain होता है, यस। पोन्स होता है, यस। मेडुला ऑब्लांगेटा होता है, यस। क्या सेरिबेलम होता है? क्या क्या सेरिबेलम होता है? नहीं, सेरिबेलम इसके अंदर देखने को नहीं मिलता। क्या नहीं होगा ये पूछा है, क्या नहीं होगा? सेरिबेलम नहीं होगा। क्लियर? अच्छे से देख लें क्या इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा। सेरिबेलम आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो सो रहे हैं बेटा, देखो भाई सीधी सी बात है, जो स्टूडेंट सोएगा उसको कुछ नहीं मिलने वाला है, जो स्टूडेंट सोएगा उसको कुछ नहीं मिलने वाला है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें सभी स्टूडेंट। देखते हैं सेशन के बाद कितनी खरोंचे हैं। नेक्स्ट पढ़ लो भाई। Group of erythropoiesis stimulating hormone, erythropoiesis stimulating hormone, erythropoiesis मतलब आरबीसी फॉर्मेशन में हेल्प करेगा। आरबीसी फॉर्मेशन में कौन हेल्प करता है? क्या कॉर्टिसोल करता है? यस। क्या एस्ट्रोजन करता है? स्टीरोइड एरिथ्रोपोइटिन करता है? थाइमोसिन करता है क्या? थाइमोसिन नहीं करता। एरिथ्रोपोइटिन करता है? ग्रोथ हार्मोन करता है? नहीं करता। टेस्टोस्टेरोन करता है? यस। थाइमोसिन करता है? थाइमोसिन नहीं करता। फिर तो एक ही आ गया, thyme last answer. Thyroxine yes, testosterone yes, cortisol yes, erythropoietin yes. ये तो डायरेक्ट दिए हुए हैं भाई, thyroxine, erythropoietin, cortisol, testosterone. Chapter number 22 की समरी एक बार जाकर दे, देख लेना। According to old NCERT chemical coordination and integration की समरी के अंदर लिखा हुआ है कि टेस्टिस जो होता है वो आरबीसी फॉर्मेशन में हेल्प करता है, टेस्टोस्टेरोन उससे रिलीज होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है समरी के अंदर, चैप्टर नंबर 22 की समरी में ये मेंशन है बेटा, ध्यान रखना। Next quick, the select select the set of the hormone that bind to the intracellular receptor. Intracellular मतलब न्यूक्लियर रिसेप्टर से या इंट्रासेलुलर रिसेप्टर, साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर से जुड़ेंगे। और its hormone receptor complex interact with the genome, genome से सीधा जुड़ता है, मतलब स्टीरोइडल हार्मोन ढूंढ लो भाई। इंसुलिन पेप्टाइडल है, एपिनेफ्रिन अमीनो एसिड बेस्ड होता है, एस्ट्राडायोल, एस्ट्राडायोल स्टीरोइडल है, एल एच एफ एस एच ये तो बिल्कुल गए, cortisol and progesterone 100% steroidal, ये अमीनो एसिड डिराइव्ड, और ये कैसा होता है? एस्ट्राडायोल। समझ में आ रही है बात? इन दोनों के अंदर अगर आपसे कोई डायरेक्टली पूछ लेता कि आ, क्या एपी, अगर ये नहीं दिया होता तो मैं इसके सेकंड के साथ जा सकता था, बट ये दिया हुआ है डायरेक्टली आपको क्योंकि एपिनेफ्रिन अमीनो एसिड डेरिवेटिव होते हैं। कैसे होते हैं ये? Amino acid derivative. So answer is 4। Next, a triploblastic coelomate with the close circulate, triploblastic है और कैसा है? सीलोमेट है, close circulatory system, coelomate triploblastic. Ancylostoma, Ascaris, सॉरी आपका round worm, round worm, Aschelminthes pseudocoelomate होता है। एंटीडॉन, इकाइनोडर्मेट, एनाफिलीज, इंसेक्टा, आर्थ्रोपोडा के अंदर Pheretima, Pheretima posthuma, earthworm, close circulatory system, coelomate और ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन शो करता है। Next, which one of the following set of animals belong to the same class? Class same होनी चाहिए बेटा, सेम क्लास तो एप्टिनोडाइटिस बर्ड्स हैं और कैलोटस रेप्टाइल्स हैं। कैलोटस रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स और कैमेलियन, ये तो सही है ना। रेप्टाइल, रेप्टाइल और रेप्टाइल, तो रेप्टाइल सेम क्लास के हो गए। Bungarus reptile, Macropus mammal, Carcharodon, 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 Chondrichthyes, Clarias, Osteichthyes, Osteichthyes, तो आंसर इज टू। क्लियर? ये सी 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 याद है क्वेश्चन के अंदर दिए थे। हाँ जी। How many of the below structures are the intratesticular? Intratesticular कौन कौन सी स्ट्रक्चर है भाई? टेस्टिस के अंदर जो होती हैं। हाँ जी, रेटिटेस्टिस होता है, यस। वास डिफरेंस ये बाहर की तरफ, epididymis no, vasa efferentia yes, seminiferous tubule yes, seminiferous tubule after that tubuli recti, rete testis, vasa efferentia, उसके बाद आपको देखने को मिलता है जो एपिडिडाइमिस। क्लियर? सो तीन ऐसी स्ट्रक्चर होंगी जो इंट्राटेस्टिकुलर स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी। आंसर इज टू। अरे भाई रेटिटेस्टिस, ये टेस्टिकुलर लोब्यूल, इस टेस्टिकुलर लोब्यूल से यहाँ पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल निकल करके, इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल निकल करके यहाँ पे रेटिटेस्टिस की फॉर्मेशन करती हैं। ठीक है, ये रेटिटेस्टिस, रेटिटेस्टिस से बाहर की तरफ ये ट्यूबुलाई रेक्टाई होगा पहले यहाँ पर। ठीक है, रेटिटेस्टिस से बाहर वासा इफ्रेंशिया होगी, वासा इफ्रेंशिया। अब इसके ऊपर आपको यहाँ पे एपिडिडाइमिस देखने को मिलता है। एक रफ स्ट्रक्चर बनाया है मैंने। तो इंट्राटेस्टिकुलर टेस्टिस के अंदर कौन कौन सी है? सेमिनिफेरस ट्यूबुलर, रेटिटेस्टिस है, वासा इफ्रेंशिया, ये देखने को मिलती है। सो आंसर इज थ्री। हाँ जी, करेक्ट सीक्वेंस पूछा हुआ है, तो सबसे इनर साइड में क्या होगा? एल्वियोलाई होगा, एल्वियोलाई होगा, एल्वियोलाई होगा। फिर मेमोरी ट्यूब्यूल होती है, ये क्या दिया हुआ है? Mammary duct. Answer is four. Alveoli, mammary tubule, mammary duct, lactiferous duct आपको देखने को मिलती है। क्लियर कट पता होना चाहिए। यहां से पेक्टोरलिस मेजर मसल्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जहां से ये अटैच रहते हैं। Next, select the in vitro, क्या बोला है? इन विट्रो फर्टिलाइजेशन मतलब लैब में बाहर फर्टिलाइजेशन होगा, इनमें से कौन सी टेक्निक है? आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इन वीवो है बेटा, ये कैसा है? In vivo. Uh, when male uh, partner is incapable for the insemination or the low sperm count, artificial insemination is used, but uh, fertilization takes place within the female body, that's why uh, it is the in vivo fertilization process. Second one is intrauterine insemination, it is also a in vivo fertilization process, and gift gamete intrafallopian transfer uh, in this fertilization also takes place in the within the female body, that's why in vivo fertilization technique है।
पूछा आपसे इन विट्रो है तो इन विट्रो का आंसर क्या हो जाएगा? इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, जो लैब के अंदर होता है। और अच्छे अच्छे इस क्वेश्चन को गलत करते हैं महानुभाव। आईसीएसआई, ध्यान रख लेना, गड़बड़ मत करना। इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। अरे भाई ये क्वेश्चन तो सबसे लास्ट में पूछेंगे, छोड़ो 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 इसको, आगे चलो आगे चलो आगे चलो। वो क्वेश्चन आने वाला है NEET एग्जाम के अंदर, चलो पूछ ही लेते हैं। दिख तो गया आप लोगों को। अरे भाई एक जो इंसेक्टा है ना वो तंग कर रहा है, और हनी भी है वो, और काट गई तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ओ ये वही है जिसमें बेटा नहीं होता पोता होता है, वही है ना, बापू नहीं होता और दादा होता है। इधर आ जाओ, सुनो, इनकरेक्ट मैच आपसे पूछा है। इंटरफेरोन, इंटरफेरोन साइटोकाइन बैरियर बिल्कुल सही है। कैंसर सेल मेटास्टेसिस शो कर सकती हैं, yes. Morphine sedative and pain killer होता है। एड्स कंफर्मेशन बाय, अरे भाई एड्स का कंफर्मेशन किससे होता है? एड्स का कंफर्मेशन होता है ELISA, ELISA enzyme linked immunosorbent assay से आप इसका कंफर्मेशन कर सकते हो। विडाल टेस्ट किसके लिए लगाते हो? विडाल टेस्ट किसके लिए लगाते हो? जल्दी से क्विक, विडाल टेस्ट किसके लिए लगाते हो जल्दी से? हाँ जी हाँ, विडाल टेस्ट आप जल्दी से किसके लिए लगाते हो क्विक? अब मैंने यंत्र रखे हुए हैं, आने दो मेरे पास में ना, धार लगा लेता हूं ना मैं इसको, अब की बार मेरे पास आएगा। सुनो, गुड, टाइफॉइड के लिए है। मैं आंसर की आंसर प्रिडिक्ट कर रहा था, आप लोग क्या आंसर दे रहे हैं? ये क्या आ जाएगा? इनकरेक्ट। क्या आ जाएगा? इनकरेक्ट। इससे पहले वाला क्वेश्चन सबसे लास्ट के अंदर आप लोगों को रिप्रेजेंट किया जाएगा, जिसका आंसर आपको देना है। चलो बता ही देता हूँ, देख लो भाई, लास्ट के लिए क्वेश्चन और रखते हैं आप लोगों के लिए ना, संभाल करके। इधर क्या है, आपसे पूछा हुआ है कि चूज द ऑप्शन, आपको पता चल रहा है सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चन मैंने आपसे ग्राफ के अंदर भी पूछा था, क्यों इंपॉर्टेंट है ये अब आपको समझ में आ रहा होगा।
इधर देखो, चूज द, छोड़िए आप सभी, इधर देखिए, इसको इंपॉर्टेंट ये चीज समझिए। After industrialisation high frequency of the melanic moth Biston betularia, Biston betularia, Biston carbonaria, आपको पता है वो किसको डिफाइन करता है? एक डायरेक्शन के अंदर शिफ्ट हो गए थे भाई, before industrialisation and after industrialisation in 1850s, एक इन 1920s। समझ में आया? बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन और आफ्टर, आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन सारे के सारे आपको कैसे देखने को, मेलेनिक मॉथ देखने को मिल रहे थे, तो डायरेक्शनल को रिप्रेजेंट करता है, जबकि ये किसकी तरफ जा रहा है? स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। तो फर्स्ट तो क्या हो गया आपका गलत। High frequency of the white colour moths before the industrialisation, क्या ये हाई फ्रीक्वेंसी उसमें भी एक आपको देखने को मिलता था। Third number, average body weight at which newborn baby is more likely to survive, average body weight more likely to survive mid के अंदर, बिल्कुल सही है। Selection of the large size beak of the bird during drought, ऐसा कुछ नहीं है, इसको डिफाइन करता है ये। और इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन भी मैंने आपको करवाया था, अगर आप लोगों को याद हो तो। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर से ध्यान रखना। ये येलो हार्ट आना स्टार्ट हो गए हैं, इट मीन्स समझ जाइए आप। तो सर प्रेजेंट हैं यहाँ पर लाइव में और आप लोगों का ध्यान रख रहे हैं एक सीसीटीवी की तरह। ध्यान, आपको सीसीटीवी बोल रही हो सर को, सीसीटीवी से बोल रहा हूँ कि कौन पढ़ रहा है कौन नहीं पढ़ रहा, सब पता चल रहा है सर को भी। ढंग से पढ़ लो, जो क्वेश्चंस आपको करवाए जा रहे हैं 101% आपको आपके NEET एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। बात करते हैं आफ्टर NEET एग्जाम, अभी तो पढ़ो आप, इधर आ जाइए। Gene therapy, gene therapy treatment of ADA deficiency 100% true है। Cry one AC gene, cry one AC is specific for the cotton bollworm. क्या दिया हुआ है? कॉर्न बोरर। अरे भाई इन तीनों को याद रख लेना, cry one, cry one A C, cry two A B और cry one, cry one A B, cry one A C and cry two A B और cry one, cry one A B. Cry one A B किसके लिए होता है? Cry one A B is specific for corn borer. और क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी ये किसके लिए होता है? ये होता है आपका कॉटन बॉल वर्म के लिए, ठीक है। तो ध्यान रख लेना, ये दोनों कॉटन बॉल वर्म के लिए है और ये किसके लिए? कॉर्न बोरर डिजीज के लिए। क्लियर? ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना। So answer is, answer is 2। Dolly first, uh, non transgenic sheep और रोजी ट्रांसजेनिक काउ।
नेक्स्ट, अरे भाई डोली क्लोन याद है, ट्रांसजेनिक कैसे वो क्लोन था ना वो तो। Next complete analogy, planaria, planaria के अंदर क्या मिलता है? प्रोटोनेफ्रीडिया, तो एम्फीऑक्सिस, एम्फीऑक्सिस सेफेलोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा के अंदर flame cell, solenocyte, flame cell, flame cell, flame cell, flame cells आपको देखने को मिलेगी। एनसीईआरटी में डायरेक्ट मेंशन नहीं है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। एनसीईआरटी में डायरेक्ट मेंशन नहीं है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। ये आपको वहां डिफाइन किया हुआ है चैप्टर नंबर 19 के अंदर। एक बार आप, अ, page number, chapter number 19 page number 291, page number 291 का जो फर्स्ट पैराग्राफ है अच्छे से जाकर के देख लेना। जनरल वहां पे एंटीनल ग्लैंड, ग्रीन ग्लैंड जो बताई हुई है आपको, अ, प्रोटोनेफ्रीडिया, नेफ्रीडिया उनके बारे में बताया हुआ है, वो सब कुछ अच्छे से पता होना चाहिए। Clear? Next, Solanum nigrum, Solanum nigrum, Solanum nigrum क्या होता है बेटा? सोलेनम नाइग्रम किसका बोटेनिकल नेम है? हाँ, Solanum nigrum, Solanum tuberosum, Solanum melongena, quick, Solanum nigrum, बैंगन जानते हो? बैंगन, ब्रिंजल सुना है कभी? कितने क्वेश्चन और हैं? 10 क्वेश्चन है मैक्स टू मैक्स, 87 के अराउंड अपने पहुंच चुके हैं, 10 के अराउंड क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है क्विक। सोलेनम नाइग्रम जनरल इनके अंदर सिंपल लीफ आपको देखने को मिलती है, कोई पिन्नेटली कंपाउंड नहीं होती, सिंपल लीफ आपको देखने को मिलती है। और कैसी ब्रिंजल, ब्रिंजल के अंदर कंडीशन कैसी होगी? अरे भाई एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, हाइपोगाइनस, याद है? कोकोनट, मैंगो, ब्रिंजल, ये जो आपको एग्जांपल स्टार्टिंग मस्टर्ड, इन सभी के अंदर कौन सी कंडीशन होती है? हाइपोगाइनस कंडीशन होती है। Answer is first. Next, select the incorrect statement from the following. इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको चूज करना है। Endodermis in root is characterized by the Casparian strip, बिल्कुल सही है। Inner most of the layer of the cortex in monocot stem is the endodermis. Monocot stem में तो एंडोडर्मिस होती ही नहीं है ना बेटा, सो आंसर इज 2, ये तो आ गया। Lateral root angiosperm are initiate from the pericycle, बिल्कुल सही है। All the tissues on the inner the side of the endodermis is constitute, constitute the stele, बिल्कुल सही है। ये स्टेटमेंट एनसीईआरटी से ही निकाली गई है। डाइकोट रूट के अंदर लिखा हुआ है, डाइकोट रूट में लिखा हुआ है, मोनोकोट स्टेम के अंदर मेंशन ही नहीं है। इनर मोस्ट जो होती है, इनर मोस्ट जैसा कुछ नहीं है। एपिडर्मिस, हाइपोडर्मिस, आफ्टर दैट पूरा ग्राउंड टिश्यू में स्कैटर्ड वेस्कुलर बंडल होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, ये भी आपको डाइकोट स्टेम में लिखा हुआ मिल जाएगा, मोनोकोट डाइकोट स्टेम दोनों के अंदर। इधर।
क्या बोला है? Which one of the following does not occurs in plant they produce, not occurs in plant that produce seed, seed, seed जो प्रोड्यूस करते हैं covered with the fruit wall, और फ्रूट वॉल पे कवर्ड रहते हैं। तो जब एंजियोस्पर्मिक प्लांट, जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म की बात करते हैं तो इनमें से कौन सा नहीं होता पूछा है। एम्ब्रियोजेनी, यस एम्ब्रियोजेनी होती है, एम्ब्रियो डेवलपमेंट होता है। Double fertilization, yes double fertilization आपको देखने को मिलेगा। मेगास्पोरोजेनेसिस 100% ट्रू है। Photosynthesis in gametophyte, most reduced gametophyte is found in the angiospermic plant in which the gametophyte is dependent on the sporophyte. तो मोस्ट रिड्यूस होता है, फोटोसिंथेसिस कहां से कर लेगा? Male gametophyte pollen grain, female gametophyte embryo sac, तो वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाता। That's why answer is 4। Next genetic map, uh, क्या पूछा है? Identify the following statement true and false बताना है। ट्रू एंड फॉल्स आपको डिफाइन करना है, ठीक है। Genetic map are use to use in the sequencing of the whole genome, 100% true statement है। The recombination frequency of gene is independent, independent from the distance between the gene, dependent होती है। 1 centimorgan 1 map unit, याद है एक क्वेश्चन करवाया था न्यूमेरिकल biology, 1 मैप यूनिट 1 सेंटीमॉर्गन, याद है? और 1% रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट होती है, तो बी गलत हो गया, बी गलत, बी गलत, तो ये दो ऑप्शन तो गए, बच गए दो। Number of the chromosome per somatic cell in the male grasshopper is same in the female male grasshopper. देखो भाई सेक्स डिटर्मिनेशन के अंदर पूरे पेज पे नीचे से सेकंड पैराग्राफ में दूसरी तीसरी लाइन में एक्स ओ, याद है, एक कम होता है भाई, तो दोनों में सेम कैसे हो जाएंगे? दोनों में सेम कैसे हो जाएंगे? थर्ड स्टेटमेंट भी क्या हो गया इसका? गलत। थर्ड भी कैसा है? फॉल्स। आ गया answer first. In honey bees male and female individual have different ploidies of their somatic cell, होता ही है। नेक्स्ट इधर which additional enzyme is required for the replication of DNA, DNA on the template strand with polarity 5 prime to 3 prime। अब भाई टेम्पलेट स्ट्रैंड 5 प्राइम से क्या है? 3 प्राइम, और अगर एक टेम्पलेट स्ट्रैंड होता है 3 प्राइम से 5 प्राइम, 3 प्राइम से 5 प्राइम, तो नया बनने वाला क्या होगा? 5 प्राइम से 3 प्राइम, तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है। इससे क्या बनेगा? कॉन्टिन्यूअस स्ट्रैंड। क्या बनेगा? कॉन्टिन्यूअस स्ट्रैंड। अब यहां पर आपको डिसकॉन्टिन्यूअस, क्योंकि जैसे जैसे ये ओपन होगा वैसे वैसे, अब ये ओपन होगा तो ये तो कंटिन्यूशन में आगे जाएगा, ये ओपन होगा तो आपको दोबारा से इसको सिंथेसाइज करना पड़ेगा। तो यहां पर एडिशनल पूछा है, टोपोआइसोमरेज सब में चाहिए, हेलिकेज सब में चाहिए, प्राइमेज सब में चाहिए, तो एक्स्ट्रा में क्या चाहिए? DNA ligase for the, for the, for the filling of the Okazaki gap in between the Okazaki fragments. Gap पहले फिल होगा, न्यूक्लियोटाइड आ जाएगा, लास्ट सीलिंग किससे होगी? डीएनए लाइगेज से होगी। क्लियर? तो एडिशनल डीएनए लाइगेज हमें चाहिए।
नेक्स्ट, इनकरेक्ट पूछा है भाई और आपको बोला rough endoplasmic reticulum site of the protein synthesis, बिल्कुल सही है। Golgi apparatus formation of the glycoproteins true है। लाइसोसोम हैज एल्केलाइन कंडीशन, नहीं एसिडिक कंडीशन होती है, answer is 3। Chloroplast semi autonomous organelle की तरह कंसीडर होता है, बिल्कुल सही है। तो ध्यान रखना लाइसोसोम जो होता है वो एसिडिक पीएच पे, किस पे वर्क करते हैं ये, एसिडिक पीएच पे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, प्रोटीएज, लाइपेजेस, न्यूक्लिएजेस और carbohydrases. One of the, one of the difference between the prophase first of the meiosis and the prophase of the mitosis is that prophase first of meiosis और prophase first of mitosis, condensation of the chromatin fibre दोनों में होता है, न्यूक्लियोलस डिसअपियर दोनों में होता है, न्यूक्लियर एनवेलप बिगिंस टू डिसइंटीग्रेट दोनों में होता है, pairing of the homologous chromosome, yes बिल्कुल सही है। अगर आप देखें यहां पर आपको होमोलोगस क्रोमोसोम की पेयरिंग नहीं मिलती है, हर एक क्रोमोसोम एक ही, ये वन नंबर पेयर, ये भी वन नंबर पेयर का एक ही साइड पे आपको, एक ही इक्वेटर पे आपको अलाइन देखने को मिल जाते हैं। जबकि इधर क्या होता है, होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर आपको देखने को मिलेंगे, पेयर मतलब ये तो मैंने, अ, मेटाफेज बना दिया, मेटाफेज के अंदर पेयरिंग इस टाइप से आपको ये देखने को मिलते हैं अलाइन, ठीक है। प्रोफेज के अंदर स्कैटर्ड वन वन क्रोमोसोम आपको देखने को मिलेगा इधर और, अ, कंडेंस हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्रोमोसोम किसमें मिलेंगे, पेयर्स में मिलेंगे, किसमें मिलेंगे, पेयर्स में मिलेंगे। तो मियोसिस फर्स्ट का जो प्रोफेज फर्स्ट होता है उसमें पेयरिंग होती है, यहाँ पे पेयरिंग देखने को नहीं मिलती। Clear? So pairing of the homologous, uh, chromosome takes place in the prophase first, uh, uh, which is different from the prophase of the mitosis. Next, in which one of the following kingdom of most important question, और मैं ये मानता हूं कि ये क्वेश्चन आना चाहिए। कल परसों जब टेबल भी डिस्कस हुआ तो मैंने वहां पर भी रिपीट किया था। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 2 बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पेज नंबर 2 पे जो टेबल आपको दिया हुआ है उस टेबल को जाकर के आप अच्छे से देखें, पेज नंबर 17, अच्छे से जाकर के उस टेबल को आप देखें। उस टेबल के अंदर सबसे लास्ट लास्ट वर्ड जो डिब्बे में लिखा हुआ है वहाँ पे होलोजोइक और हेट्रोट्रॉफिक के बारे में, होलोजोइक सेप्रोफिटिक, सॉरी होलोजोइक के बारे में लिखा हुआ है। एनिमेलिया के अंदर होलोजोइक वर्ड यूज किया हुआ है, गड़बड़ मत करना, पूछा हुआ है होलोजोइक के बारे में, answer is Animalia. Table number 2.1 last last जो आपको डिफाइन किया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Next, identify the element on the basis of the following information absorbed by the plant in the डाइवेलेंट, चलो ठीक है, डाइवेलेंट की फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। Involve in the synthesis of DNA and RNA. DNA polymerase और आरएनए पॉलीमरेज की वर्किंग के लिए क्या चाहिए आपको? मैग्नीशियम आयन चाहिए भाई। Helps in the maintaining ribosome structure, magnesium ion चाहिए भाई। Phosphorus, calcium, manganese and magnesium. यहाँ दो से आपका आंसर आ जाएगा। फर्स्ट वाला स्टेटमेंट मिनरल एंड न्यूट्रिशन के अंदर पहले दिया हुआ था, वो आपको नहीं पढ़ना है, बट स्टिल इन दोनों से आपका आंसर आ जाएगा। Next, select the statement which is not true. Non cyclic photophosphorylation के लिए इनमें से कौन सा सही नहीं है? The process require an external electron donor, बिल्कुल सही है। It occurs mostly in the stroma lamellae. Stroma lamellae, stroma lamellae में तो साइक्लिक होते हैं बेटा, ठीक है। और <clears throat> it is connected with the photolysis of water, बिल्कुल सही है। It produces both ATP and NADPH, दोनों प्रोड्यूस करते हैं, फोटोलिसिस ऑफ वाटर और external source of electron donor चाहिए चाहिए, वाटर होता है ना। Answer is 2। It occurs mostly in stroma lamellae, stroma lamellae membrane नहीं, थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन के अंदर ही आपको अच्छे खासे देखने को मिलते। साइक्लिक वाला दोनों जगह होगा। नेक्स्ट, अब आ जाइए आज के सेशन का फोर्थ लास्ट क्वेश्चन, फोर्थ या फिफ्थ लास्ट क्वेश्चन। देखिए आप, रिगार्डिंग द फोटो रेस्पिरेशन, अगर आपको पता चल रहा हो, इससे पहला क्वेश्चन किससे रिलेटेड था? डायरेक्टली अगर आप देखें, अ, फोटो, अ, फोटो सिस्टम से, photo system cyclic, अ, नॉन साइक्लिक, अ, इधर आ जाइए, फोटोफॉस्फोराइलेशन से cyclic and non cyclic. Regarding the photo respiration which one of the following statement is not true? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? फोटो रेस्पिरेशन, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और माइटोकॉन्ड्रिया इसमें इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। It involve the three organelle, all of, all of which are the included in the, अरे भाई एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम पहला ही गलत हो गया, नोट ट्रू पूछा पहला ही गलत हो गया। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में ना तो माइटोकॉन्ड्रिया आता, ना पेरोक्सिसोम आता और ना ही क्लोरोप्लास्ट आता, तीनों ही नहीं आते। Next, it involve the loss of the fix carbon as an carbon dioxide, बिल्कुल सही है। It does not produce ATP, बिल्कुल सही है। No net gain of the NADPH in this process, बिल्कुल सही है। क्लियर? तो ध्यान रखना, इसमें आपसे पूछे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कहाँ पे होती है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है। परऑक्साइड एच टू ओ टू परऑक्सीसोम के अंदर, गड़बड़ मत करना। अमीनो एसिड किसमें बनते हैं? सैरिन किसमें बनता है? माइटोकॉन्ड्रिया में बनता है। ग्लाइसिन के दो मॉलिक्यूल यूज कहाँ पे होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं। तो गड़बड़ मत करना, जनरल पॉइंट्स हैं। Next, if the glucose molecules undergoes alcoholic fermentation, there is no net production of alcoholic fermentation होगा तो एटीपी बनेगा, हाँ दो एटीपी बनते हैं। क्या कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा? बनेगा। क्या अल्कोहल बनेगा? बनेगा। क्या N A D T, N A D H और एच प्लस बनेगा? नहीं बनेगा, क्योंकि पहले ग्लाइकोलाइसिस में बनता है और यहाँ पे रिडक्शन स्टेप में से वापस से ये, अ, जो है ऑक्सीडाइज, ये जो एन ए डी एच टू होता है, N A D H two oxidise हो गया, एन ए डी पॉजिटिव की फॉर्मेशन कर लेता है, तो ये बनता नहीं है।
Next, cells of the which of the following tissue are not said to be redifferentiated. इनमें से कौन सा रीडिफरेंशिएटेड नहीं होगा? कॉर्क, कॉर्क होती है, cork cambium, cork cambium, cork cambium, phellem, phellogen और फेलोडम। फेलम, फेलम, फेलोजन और फेलोडम। तो ये कैम्बियम जो होता है ना, कैम्बियम, कैम्बियम तो भाई साहब, अ, डी डिफरेंशिएटेड का होता है ना, डी डिफरेंशिएटेड, अ, डी डिफरेंशिएटेड पहले होता है डिफरेंशिएटेड, डी डिफरें, ये डी डिफरेंशिएटेड का है। कॉर्क बाहर बनता है और फेलोडम सेकेंडरी कॉर्टेक्स अंदर, तो ये डी डिफरेंशिएटेड, ये री डिफरेंशिएटेड, और सेकेंडरी जाइलम तो होता ही री डिफरेंशिएटेड है। तो phelloderm, secondary xylem and cork are the redifferentiated cell except phellogen. Phellogen क्या होती है? कॉर्क कैम्बियम। फेलम क्या होगा? कॉर्क। ये क्या होगा? कॉर्क। ये क्या होगा? सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ठीक है। और ये आपको प्राइमरी, मतलब ये आपको डी डिफरेंशिएटेड सेल देखने को मिलती है। तो री डिफरेंशिएटेड पूछा, क्या आ जाएगा answer? Phellogen. Next for the second last question आज का, उसके बाद आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा जिसका आंसर आपको खुद को ड्रॉप करना है। क्या बोला है? For the development of the new varieties of the crop in the plant breeding programme, emasculation is essential if the female plant bears the unisexual. Female plant में यूनिसेक्सुअल फ्लावर होंगे तो जरूरत ही नहीं है इमेस्कुलेशन। इमेस्कुलेशन किसका किया जाता है? जिसमें दोनों हो, बाइसेक्सुअल फ्लावर हो और उसमें से, अ, आप स्टेमन्स को हटा दें। Male male, uh, parent plant with the bisexual flower, emasculation male के अंदर करने की जरूरत ही नहीं है, फिर तो बैगिंग। भाई इमेस्कुलेशन किसका किया जाता है? जिसमें फीमेल और मेल, फीमेल प्लांट पे और मेल और फीमेल दोनों एक सिंगल फ्लावर के अंदर देखने को मिले। तो male parent with the bear the unisexual flower, अब मेल पेरेंट और मेल पेरेंट और जिनके अंदर यूनिसेक्सुअल बाइसेक्सुअल मतलब ही नहीं है। Female parent, female parent plant bears the bisexual flower जिसके अंदर इमेस्कुलेशन के थ्रू, अ, स्टेमन्स को हटा दिया जाएगा और डिजायर्ड पोलन ग्रेन यूज किए जाएंगे। दैट्स वाई आंसर इज 4, क्योंकि जो न्यू वेराइटीज आपको क्रॉप, अ, प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम्स के अंदर यूज करते हैं उसमें ये पूरा टेक्निक आपको बताया जाता है। इमेस्कुलेशन होगा, बैगिंग होगा, फिर डिजायर्ड पोलन ग्रेन लेकर के आओगे, फिर डी बैगिंग होगी, वापस से पोलन ग्रेन का डस्ट को छिड़कोगे, फिर री बैगिंग होगी, वो सारी कहानियां। लास्ट क्वेश्चन देखिए आप, लास्ट क्वेश्चन जो मुझे सॉल्व करवाना है, उसके बाद एक क्वेश्चन तो आपको सॉल्व करना है। इधर देखिए क्या दिया हुआ है, ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा, ड्रैगन फ्लाई, हाँ जी क्विक जल्दी से इसका आंसर ड्रॉप करें।
ट्राइकोडर्मा न्यूक्लियोपोलीहेड्रोसिस बी का क्या आ जाएगा? वन। बी का क्या आ जाएगा? वन। एक ही ऑप्शन है भाई, ये लो। Trichoderma common in the root of, uh, in the root ecosystem, nucleopolyhedrosis virus pathogen that attacks the insect और स्पेसिफिक नैरो स्पेक्ट्रम पे। Lady bird, lady bird control aphids and dragonfly control mosquitoes. Most important NCERT bio control agents जो आपको दिए हुए हैं माइक्रोब इन ह्यूमन वेलफेयर के अंदर एंड बायो फर्टिलाइजर्स जो दिए हुए हैं वहां से क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान रख लेना। जो पॉइंट दिए हुए हैं नैरो स्पेक्ट्रम्स और स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, जो न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोसिस वायरस वगैरह उनके बारे में लिखा हुआ है, पीछे ग्लोमस के बारे में दिया हुआ है, साइनोबैक्टीरिया के बारे में दिया हुआ है, फंजाई के बारे में दिया हुआ है, साइनोबैक्टीरिया फंजाई। ग्लोमस मत भूलना, ग्लोमस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जेनरा जीनस है वो एक इधर। एंड फाइनली ये था आज का आपका पेपर। लास्ट में मैं आपको वो क्वेश्चन रिप्रेजेंट करने वाला हूँ, लास्ट में मैं आपको वो क्वेश्चन रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। उससे पहले आप देखें सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चंस के लिए आपको थ्योरी अगर रिवाइज करना है तो आप ये 43 आवर का पूरा सेशन है। अगर आपकी डिमांड रहती है biology gunshot की, मैं सोच रहा हूँ क्योंकि मुझे उतना आप लोगों में एंथुजियाज्म देखने को नहीं मिल रहा है कि biology gunshot आप लोगों को, आप लोगों का लिया जाए। अगर कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे आप लोगों की डिमांड, आप लोगों का एंथुजियाज्म दिखा तो मैं पूरी थ्योरी फिर से रिवाइज करवाने को तैयार हूँ आप लोगों को। पूरा कंप्लीट चैप्टर नंबर वन की फर्स्ट लाइन से लेकर के टिल लास्ट चैप्टर की लास्ट लाइन तक आपको एक एक चीज़ टिप्स पे करवा दी जाएगी अगर आप एंथुजियास्टिक हैं तो। इस तरीके से अगर आप रहते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है। आ, मेरे को भी ऐसा लगता है कि मेहनत की जा रही है पर आप लोग पढ़ नहीं रहे हैं, ठीक है। तो 43 आवर की सेशन जिससे प्रीवियसली जो रिकॉर्डेड है इसे आप अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। 3000 क्वेश्चन से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। सिमिलर काइंड ऑफ सेशन आपको <clears throat> biology फील इलेवेंथ एनसीईआरटी और ट्वेल्थ एनसीईआरटी का पूरा कंप्लीट फिलिंग द ब्लैंक्स के अंदर कन्वर्ट किया हुआ ये पार्ट आपको मिलेगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, लास्ट में क्वेश्चन बताऊंगा मैं आपको, जो आपको जिसका आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर ड्रॉप करना है, अभी नहीं बता रहा हूँ। फील ये सेशन जिसके अंदर हर एक एनसीईआरटी के वो कीवर्ड जिनको हटा दिया गया है एनसीईआरटी से और आपसे फिल करवाया गया है, ये पूरा सेशन आपको इसी चैनल की प्लेलिस्ट में अब जब आप जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। आप जाएं देखें, वन लाख प्लस स्टूडेंट इसको ऑलरेडी देख चुके हैं और अच्छा खासा स्कोर अपना इंक्रीज कर चुके हैं। Similar kind of inorganic chemistry के अंदर पूरा complete gun shot, updated organic gun shot just अभी आने वाला है और ऑलरेडी जो चैनल पे अपलोडेड है वो ऑर्गेनिक गन शॉट के साथ आप प्रोसीड कर सकते हैं। physics के ऑलरेडी 16 आवर के जो दो सेशन आपको देखने को मिल रहे हैं जिसमें 90 मार्क्स आप अपने इंश्योर कर सकते हैं, इनके साथ आप प्रोसीड कर सकते हैं। एंड आफ्टर दैट NEET हद बेसिक से ये विश्वास।
neet2025 के लिए जो आपका चैनल NEET हद बेसिक से, आप जाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस पर बिल्कुल बेसिक से चीज़ें प्रोसीड हो चुकी हैं, आपके भाई बंधुओं के लिए ये, आप लोगों के लिए नहीं है, ठीक है। आप अपने भाई बंधुओं को रिकमेंड कर सकते हैं। आपको तो इसी साल सेलेक्ट होना है, ये पूरा पेपर आपने अच्छे से कर लिया होगा, देखिए आप। और फाइनली विश्वास, विश्वास Batch के बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, और ये आप अच्छे से जानते हैं कि कौन-कौन से ट्यूटर्स आपको पढ़ाने वाले हैं। इनके अलावा भी number of tutors time to time आप लोगों को गाइड करते रहेंगे, आप लोगों को पढ़ाएंगे। उसके बाद आप अच्छे से देखें, 650 प्लस पे जीरो फी प्रोग्राम, जो स्टूडेंट 650 प्लस स्कोर करता है 101% उसका फ़ी रिफंड हो जाएगा। और प्रो मैक्स के सारे फीचर्स आपके सामने हैं, ऑलरेडी इस पे एक वीडियो अपलोड कर दिया गया है NEET हद बेसिक से, इसी चैनल पे आप जाकर के अच्छे से देख सकते हैं क्या-क्या मिलने वाला है आपको प्रो मैक्स के अंदर। एंड फाइनली किस तरीके से आप, आप ऐप के अंदर इसको बाय कर सकते हैं। डायरेक्टली डैशबोर्ड पे जाएंगे, आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपको विश्वास बेसिक, प्रो, प्रो मैक्स तीनों बैचेस देखने को मिलेंगे। क्लिक करेंगे तो आप पेमेंट पोर्टल पे जाते हैं और वहाँ से आप अपना बैच जो है वो एनरोल कर सकते हैं। फाइनली ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं कैसे कैसे आप प्रोसीड कर सकते हैं। और अब बारी है फाइनल क्वेश्चन की, और फाइनल क्वेश्चन के बाद में मैं इसको जस्ट क्लोज करने ही वाला हूँ, क्योंकि उसके बाद आपको कमेंट सेक्शन के अंदर उस क्वेश्चन का आंसर ड्रॉप करना है। बढ़िया क्वेश्चन, आप क्या सोचोगे? क्लिक करते ही देख लोगे और आंसर बता दोगे क्या? सोचना पड़ेगा भाई, इसी वजह से संभाल के रखा हुआ था ये क्वेश्चन। चलो पहले अपने ये देखते हैं कि आज क्या क्या पढ़ा, ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन की बात करेंगे। देखो आज जो अपनों ने एक एक क्वेश्चन सॉल्व किया, देखो भाई सारे क्वेश्चन को अच्छे से इन डिटेल अपने पढ़ चुके हैं, एक एक पॉइंट हर एक क्वेश्चन पे अपनों ने डिस्कस किया, अगर आपको पता हो तो। जिस स्टूडेंट ने इन सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, NEET एग्जाम के अंदर कहीं पर भी ये अटकने वाला नहीं है। और अच्छे से आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चंस टोटल 99 डिस्कस कर चुके हैं। एक का आंसर आप ड्रॉप करेंगे अभी कमेंट सेक्शन के अंदर, क्या हैं वो क्वेश्चंस। तो ये रहा आपका क्वेश्चन जिसको आपको कमेंट सेक्शन के अंदर जिसका फाइनल आंसर आपको ड्रॉप करना है। ये पूरा क्वेश्चन आप अच्छे से देख लें, हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आपके सामने है, अच्छे से एनालाइज कर लें। इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी सेशन के कमेंट बॉक्स के अंदर ड्रॉप करना है और बताना है कैसा रहा आज का सेशन। इसी तरह के मॉक टेस्ट अगर आप चाहते हैं तो ये आगे प्रोसीड किए जाएंगे, कंटिन्यूशन के अंदर रखे जाएंगे। और biology gunshot के बारे में आपका क्या कहना है इसके बारे में भी जरूर बताइए। आप लोगों के लिए ही ये मेहनत की जा रही है, neet kaka jee की पूरी टीम दिन रात आप लोगों के लिए लगी हुई है और हम चाहते हैं कि लास्ट टाइम में आप कहीं पर भी पीछे नहीं रहें।
इसी वजह से आपने देखा होगा पीवाईक्यूज का पूरा कंप्लीट सेशन 2011 से लेकर 2023 तक के सारे क्वेश्चंस अपनों ने डिस्कस किए थे, जिसमें सेवन एट पेपर्स पूरे कंप्लीट किए थे। आफ्टर दैट 36 ईयर का निचोड़, जिसमें एक पूरा अप्रोच रखते हो कि कौन कौन से क्वेश्चंस मोस्ट रिपीटेड हैं और किन किन क्वेश्चंस के अंदर कॉन्सेप्चुअल नॉलेज आपको होनी चाहिए। After that we discuss about the numerical biology, जिसमें पूरे कंप्लीट न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन अपनों ने सॉल्व किए थे। उसके बाद आपसे डिस्कस हुए थे टेबल और उसके क्वेश्चंस, फिर ग्राफ और उनके क्वेश्चंस। इस तरीके से नंबर ऑफ सेशन आपके लिए जा चुके हैं क्वेश्चन बेस्ड। ये मॉक टेस्ट आपका फर्स्ट था, हंड्रेड में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, कितने गलत हुए, कौन सा क्वेश्चन गलत हुआ, इवन वो भी आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। तो I think this is sufficient for today. Love you all, thank you.